अगर आप लोग मध्य प्रदेश के किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, जिसमें आप देखिए MPPSC हो गया या व्यापम के तमाम एग्जाम होते रहते हैं, शिक्षक भर्तियां होती रहती हैं, पुलिस कांस्टेबल के लिए होता रहता है, एसआई दरोगा हो गया, जेल प्रहरी पटवारी हो गए, और इन सब के अगर पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के आप लोगों ने देखे हैं तो आपको देखने को मिलता है कि मध्य प्रदेश में जो वर्तमान में घटनाएं घटती रहती हैं उनसे क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, जिन्हें आप लोग मध्यप्रदेश करंट अफेयर्स कह देते हैं, और अच्छी खासी संख्या में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो आप देखते हैं कि हर महीने का हम लोग जो भी घटनाएं घटती हैं उनका एक ओवरव्यू ले लेते हैं। तो 2022 के सभी 12 महीने की करंट की घटनाएं एक एक महीने को कवर किया हुआ है। पिछले महीने यानी कि जनवरी भी हम लोगों ने कवर की हुई है, जनवरी 2023। आज की इस क्लास में हमें फरवरी 2023 में जो घटनाएं घटी हैं उनका एक ओवरव्यू लेना है। मध्यप्रदेश मंथली करंट अफेयर्स के नाम से जो प्लेलिस्ट सूची बनी हुई है ना, उसी में सभी क्लासें डली हुई हैं, वहां जाकर आप लोग देख सकते हैं। आपका कोई सवाल हो, मेरे लिए सुझाव हो तो आप लोग नीचे बता सकते हैं। देखिए मध्य प्रदेश दिखाई दे रहा है, यहाँ आप देखिए भारत का map दिखाई दे रहा है, और इसमें आप देखेंगे ये है आपका मध्य प्रदेश। भोपाल इसकी राजधानी है। 1 नवंबर 1956 में इसे राज्य बनाया गया था। 1 नवंबर को आप लोग मध्य प्रदेश दिवस मनाते हैं। देखिए इसकी सीमा उत्तर प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र और छत्तीसगढ़ से लगती है। मध्य प्रदेश से अलग करके ही छत्तीसगढ़ राज्य बना था 1 नवंबर सन 2000 में। यहाँ विधानसभा में 230 सीटें देखने को मिलेगी, राज्यसभा में 11 सीटें हैं, लोकसभा में 29 सीटें आपको देखने को मिलेंगी। यहाँ आप देख लीजिए map केवल मध्य प्रदेश का हृदय प्रदेश इसीलिए कहते हैं क्योंकि मध्य में देखते को मिलता है। 1 फरवरी 2023 को मध्य प्रदेश जनसंपर्क विभाग द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार मध्य प्रदेश गृह निर्माण एवं अधोसंरचना मॉडल के ऑनलाइन सिटीजन पोर्टल को प्रतिष्ठित स्कॉच अवार्ड 2022 से सम्मानित किया गया है। और गृह निर्माण के अध्यक्ष आशुतोष तिवारी ने कहा है कि प्रधानमंत्री एवं मुख्यमंत्री के विजन न्यूनतम सरकार अधिकतम शासन के तहत मंडल द्वारा अपने आवंटियों को सुरक्षित, पारदर्शी और एवं कहीं से भी कभी भी भुगतान करने की सुविधा उपलब्ध कराने के उद्देश्य से ऑनलाइन सिटीजन पोर्टल में 1,40,000 आवंटियों के खाते ऑनलाइन उपलब्ध कराए गए हैं। और मंडल के आवंटियों हेतु संपत्तियों की किस्त, लीज रेंट, एमएलसी, एससी, एससी आदि जमा करने हेतु ऑनलाइन सुविधा उपलब्ध है। और उक्त सुविधा के हेतु आवंटियों को कोई भी अतिरिक्त शुल्क भी नहीं देना होता है इसमें, ठीक है। और अध्यक्ष आशुतोष तिवारी ने कहा है कि आवंटियों की सहायता हेतु मुख्यालय स्तर पर व्हाट्सएप हेल्प डेस्क भी स्थापित की गई है और जिससे आवंटियों के ऑनलाइन खातों से संबंधित समस्याओं का त्वरित निराकरण किया जा रहा है। और विगत वित्तीय वर्ष उन वित्तीय वर्ष में चार नवासी आवंटियों द्वारा पोर्टल से तीन करोड़ उनतालीस लाख रुपए का ऑनलाइन भुगतान किया गया है। और चालू वित्तीय वर्ष में आप देखें 22 जनवरी से 2023 तक 9,700 आवंटियों द्वारा 14 करोड़ उनतालीस लाख रुपए का भुगतान किया गया है। आवंटियों को बेहतर सुविधा उपलब्ध कराने को प्रतिबद्ध मंडल द्वारा मध्य प्रदेश लोक सेवाओं के प्रदान की गारंटी अधिनियम 2010 की धारा 3 के तहत अधिसूचित मंडल के सभी 15 सेवाओं, संपत्ति का नाम, नामांतरण, हस्तांतरण, एनओसी आदि ऑनलाइन उपलब्ध कराई गई हैं। और लोक सेवा गारंटी में आवेदक को अपने आवेदन में आवश्यक दस्तावेज और देय शुल्क ऑनलाइन ही जमा करना होगा। आवेदक अपने आवेदन की प्रगति का ऑनलाइन अवलोकन कर सकते हैं और उन्हें प्रत्येक सूचना अपने पंजीकृत मोबाइल नंबर पर एसएमएस के माध्यम से प्राप्त होगी। और आवंटी को अपना डिजिट डिजिटली साइन प्रमाण पत्र ऑनलाइन ही प्राप्त हो जाएगा। और ऑनलाइन सुविधा के लागू होने के बाद आवंटियों को अपने काम के लिए बार बार चक्कर नहीं लगाने पड़ते हैं और साथ ही संपूर्ण प्रक्रिया हेतु समय सीमा के अनुसार कार्रवाई भी हो रही है। और आप देखिए ऑनलाइन से क्या डिजिटल इंडिया की बात हो रही है तो ऑनलाइन भी आप देखते हैं कि ये सब होता रहना चाहिए। अगली खबर एक फरवरी 2022 को, एक फरवरी 2023, 22 तो गया। एक फरवरी 2023 को मध्य प्रदेश के ऊर्जा मंत्री प्रद्युम्न सिंह तोमर ने बताया कि विगत वर्ष बिजली उपभोक्ताओं को 21,306 करोड़ रुपए की सब्सिडी दी गई है और इस वर्ष यह राशि 22,000 करोड़ रुपए से अधिक होना अपेक्षित है। और ऊर्जा मंत्री ने बताया कि अटल गृह ज्योति योजना में घरेलू उपभोक्ताओं को 100 यूनिट बिजली के उपयोग पर छह सौ चौवन रुपए के स्थान पर मात्र 100 रुपए का बिल दिया जा रहा है और शेष राशि राज्य शासन द्वारा सब्सिडी के रूप में दी जा रही है। योजना में आप देखिए लगभग 88 लाख बिजली उपभोक्ता प्रति माह लाभान्वित हो रहे हैं। प्रदेश में 5 हॉर्स पावर तक कृषि उपभोक्ताओं को इक्यावन हजार आठ सौ छियानवे रुपये वार्षिक बिल के स्थान पर मात्र तीन हजार सात सौ पचास रुपये का बिल दिया जा रहा है। यह कुल राशि का मात्र सात प्रतिशत है और शेष राशि राज्य शासन द्वारा सब्सिडी के रूप में कंपनियों को दी जा रही है। और इसी तरह आप देखें अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के एक हेक्टेयर तक की भूमि वाले एवं पांच हॉर्स पावर भार के कृषि उपभोक्ताओं को निःशुल्क बिजली दी जा रही है। और इस योजना में लगभग आप देखें नौ लाख चौंतीस हजार उपभोक्ता प्रति माह लाभ पा रहे हैं, लाभान्वित हो रहे हैं। अगली खबर की बढ़ते हैं। 2 फरवरी 2023 में MP Transco Madhya Pradesh power transmission company ने कटंगी क्षेत्र में विद्युत से रेल के सुगम संचालन के लिए पश्चिमी पश्चिम दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे के लिए एक रेलवे ट्रैक्शन फीडर तैयार किया है और लगभग 12 करोड़ की लागत से निर्मित इस फीडर और लाइन का निर्माण निरीक्षण परीक्षण कर इसे ऊर्जीकृत कर रहा दिया है। और मध्य प्रदेश द्वारा मध्य प्रदेश पावर ट्रांसमिशन कंपनी के मुख्य अभियंता दीपक जोशी ने बताया कि दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे ने बालाघाट कटंगी और रेलखंड पर रेल संचालन के लिए एक, एक, एक सौ बत्तीस के भी ट्रैक्शन फीडर की मांग की थी और रेलवे द्वारा सभी औपचारिक औपचारिकताएं पूरी करने के बाद एमपी ट्रांसको ने इस फीडर को और ऑनलाइन फीडर और लाइन का निर्माण कर इसे ऊर्जीकृत करने की में सफलता प्राप्त की है। और उन्होंने बताया कि मध्य प्रदेश पावर ट्रांसमिशन कंपनी द्वारा 132 केवी सब स्टेशन कटंगी से रेलवे स्टेशन सब स्टेशन कटंगी तक साढ़े ग्यारह किलोमीटर की इस फीडर को कुल सैंतालीस टावर से विद्युत सप्लाई उपलब्ध उपलब्ध कराई गई है। और इस ट्रांस टैक्सन फीडर फीडर के प्रारंभ हो जाने से रेलवे के बालाघाट कटंगी सेक्शन के लिए अब एक और विद्युत सप्लाई उपलब्ध हो गई है। और याद रहे, पहले एमपी ट्रांसको के 132 केवी लाल बर्रा सब स्टेशन से 132 केवी आरटीएस फीडर समान समानपुर के माध्यम से बालाघाट कटंगी सेक्शन संचालित होता था। और इस आरटीएस फीडर के निर्माण से बालाघाट के साथ बालाघाट कटंगी तरोड़ी का लगभग 60 किलोमीटर रेल सेक्शन लाभान्वित हो सकेगा और इससे रेलवे को गुणवत्तापूर्ण विद्युत सतत प्राप्त हो सकेगी। इससे अच्छी बात है। अगली खबर है, 3 फरवरी 2023 को मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान साहब ने मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ के एनसीसी दल के लिए भोपाल में आयोजित चीफ मिनिस्टर बैनर कार्यक्रम में दिल्ली में आयोजित चौहत्तरवें गणतंत्र दिवस शिविर में सम्मिलित मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ एनसीसी निदेशालय निदेशालय के कैडेट्स कैडेट्स को उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए सम्मानित किया है, सम्मान दिया है। और मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने उत्कृष्ट प्रदर्शन करने वाले कैडेट्स का कैडेट्स का विभिन्न श्रेणियों के तहत पुरस्कृत किया है। इनमें प्रथम स्थान प्राप्त आप देखिए खुशी महावर को पचास हजार रुपये का, द्वितीय पुरस्कार आयुषी तिवारी को तीस हजार रुपये का, तृतीय पुरस्कार आप देखिए इसी का गुर्जर को बीस हजार रुपये का सम्मान निधि से सम्मानित किया गया है। और इसी क्रम में आप देखिए राष्ट्रीय गणतंत्र दिवस में सम्मिलित प्रत्येक कैडेट को पांच हजार रुपये और सांस्कृतिक कार्यक्रमों में सम्मिलित प्रत्येक कैडेट को एक हजार रुपये की सम्मान निधि प्रदान की गई है। और मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने भोपाल के एनसीसी मुख्यालय के ग्रुप कमांडर संजय घोष को चीफ मिनिस्टर बैनर से सम्मानित किया है। और आप देखें कि मध्य प्रदेश एवं छत्तीसगढ़ एनसीसी निदेशालय के अपर महानिदेशक मेजर जनरल ए के महाजन ने बताया कि 1948 में आरंभ एनसीसी वर्तमान में विश्व का सबसे बड़ा वर्दीधारी युवा संगठन है और मध्य प्रदेश में पचपन हजार कैडेट्स कैडेट्स को सम्मिलित किया जाएगा। और उन्होंने बताया कि दिल्ली की परेड में मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ निदेशालय के दल ने ग्यारह ग्यारहवां स्थान प्राप्त किया है और कर्तव्य पथ पर निदेशालय के पंद्रह, राष्ट्रीय गार्ड ऑफ ऑनर में पांच और पीएम रैली में दो कैडेट्स ने भाग लिया है। घुड़सवारी में आप देखिए निदेशालय के कैडेट्स ने कैडेट्स ने दो रजत और दो कांस्य पदक भी जीते हैं। चीफ मिनिस्टर बैनर कार्यक्रम में एनसीसी कैडेट्स द्वारा रुद्र शिव तांडव पुण्य श्लोक मां अहिल्याबाई होलकर की जीवन गाथा पर नृत्य नाटिका, बांसुरी वादन और बधाई नृत्य प्रस्तुत किया गया है। तो ये सब आप लोग याद रखिएगा। अगली खबर है आपकी 4 फरवरी 2022 को। आप देखिए दो, 4 फरवरी 2023 को खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022 में मेजबान मध्य प्रदेश अभी आप देखें खेलो इंडिया यूथ गेम्स हुए ना, इन्हीं की बात कर रहा हूँ। मध्य प्रदेश ही मेजबान था इस बार। तो बॉक्सिंग चैंपियनशिप में दो स्वर्ण पदक जीता और कुल तेरह पदकों के साथ ओवरऑल चैंपियन में दूसरे स्थान पर रहा है आपका मध्य प्रदेश एमपी। और खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022 में मेजबान मध्य प्रदेश ने बॉक्सिंग में दो स्वर्ण पदक, चार रजत और सात कांस्य पदक सहित कुल तेरह पदक जीते हैं। और मध्य प्रदेश के लिए योगेश्वर दत्त और मल, मलिका मोर ने स्वर्ण पदक जीते हैं। वहीं हरियाणा के आठ स्वर्ण, पांच रजत और दो कांस्य सहित आप देखिए कुल पंद्रह जीतकर ओवरऑल में चैंपियन रहा है, टॉप पर रहा है। हरियाणा के बाद मध्य प्रदेश का नंबर आया है। भोपाल के तात्या टोपे नगर स्टेडियम में बॉक्सिंग चैंपियनशिप के मुकाबले खेले गए और बालक वर्ग के आप देखिए साठ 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 से आप देखिए तिरसठ दशमलव पांच किलोग्राम भार वर्ग के फाइनल में मध्य प्रदेश के योगेश दत्त योगेश्वर दत्त ने मणिपुर के सी मोई रेम गम गथम को हराकर स्वर्ण पदक जीता है और अरुणाचल प्रदेश के पक्का ताओ और उत्तराखंड के भुवनेश्वर ने कांस्य पदक इसमें जीता है। बालिका वर्ग में मलिका मोरे ने मध्य प्रदेश को स्वर्ण पदक दिलाया है। मलिका मोरे ने आप देखिए 45 से 48 किलोग्राम भार वर्ग के फाइनल मुकाबले में हरियाणा की भावना शर्मा को शिकस्त देकर स्वर्ण जीता है। उत्तराखंड की आंचल शुक्ला और दिल्ली की संजना ने कांस्य पदक जीता है इसमें। और बालक वर्ग में आप देखें आयुष यादव ने आयुष यादव को इकहत्तर से 75 किलोग्राम भार वर्ग में हरियाणा के दीपक के हाथों हार का सामना करना पड़ा और पंजाब के तेजस्वी मणिपुर के राहुल सिंह ने एक कांस्य पदक जीता है। और आप देखें चौवन इक्यावन से चौवन किलोग्राम भार वर्ग के फाइनल में मध्य प्रदेश के रुद्रजीत सिंह को हरियाणा के आशीष के हाथों हार का सामना करना पड़ा और रजत पदक से संतोष करना पड़ा। और आप देखें 50 से बावन किलोग्राम भार में फाइनल में मध्य प्रदेश की कैफी को महाराष्ट्र की देविका घोरपड़े से हारकर स्वर्ण पदक जीता और मध्य हराकर स्वर्ण पदक जीता। मध्य प्रदेश के लिए बालिका वर्ग में विनीति ने 70 से 75 किलोग्राम भार वर्ग में रजत पदक जीता। उन्हें फाइनल में हरियाणा की मुस्कान से हराया है, हरियाणा की मुस्कान ने हराया। बालक वर्ग में आप देखिए अभिषेक तोमर ने तिरसठ दशमलव पांच से सड़सठ किलोग्राम भार वर्ग में, प्रशांत खटाना ने सड़सठ से इकहत्तर किलोग्राम भार वर्ग में और ऋषभ सिकरवार ने आप देखिए पचहत्तर से अस्सी किलोग्राम भार वर्ग में कांस्य पदक जीता है। और बालिका वर्ग में खुशी सिंह ने साठ से तिरसठ किलोग्राम भार वर्ग में, भूमि सिंह ने आप देखिए चौवन से संतावन किलोग्राम भार वर्ग में और राधिका जाटव ने अड़तालीस से पचास किलोग्राम भार वर्ग में कांस्य पदक जीता है, अपने नाव नाम किया है। तो इस तरह के पुरस्कार रहते हैं खेलों में, तो उन्हें याद रखा करिएगा, उनसे भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। 6 फरवरी 2023 को मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने श्यामला हिल्स स्थित मानस भवन में मानस भवन में एचडीएफसी के एटीएम का फीता काटकर बैंक की 20 शाखाओं का वर्चुअली शुभारंभ किया है। और मुख्यमंत्री ने कहा है कि एचडीएफसी बैंक द्वारा प्रदेश में स्वरोजगार की गतिविधियों को प्रोत्साहन करने की और महिला स्व सहायता समूहों को सशक्त करने की दिशा में दिया जा रहा है सहयोग सराहनीय है। और मध्य प्रदेश में एचडीएफसी के मुंबई स्थित हेड ऑफिस और प्रदेश की 20 शाखाएं वर्चुअल जुड़ी हुई हैं। और मुख्यमंत्री ने कहा है कि सत्रह लाख तैंतीस हजार करोड़ की राशि और पंद्रह लाख छह हजार करोड़ रुपए के अग्रिम ऋण और बाईस लाख पंचानवे हजार करोड़ की बैलेंस शीट के साथ एचडीएफसी भारत का दूसरा सबसे बड़ा बैंक है। और इस बैंक का साख जमा अनुपात 118% है, जो दर्शाता है कि बैंक द्वारा राज्य के विभिन्न सेक्टरों को दिया जा रहा ऋण प्रशंसनीय है। और मुख्यमंत्री ने बैंक जनजाति बहुल और दूरदराज के लोग जिलों में खास साख जमा अनुपात को बेहतर करने के लिए विशेष रूप से प्रयास भी करें। और एचडीएफसी बैंक जिन शाखाओं का वर्चुअली शुभारंभ किया गया उनमें भोपाल की श्यामला हिल्स शाखा, जबलपुर की स्नेह नगर सदैव शाखा, इंदौर में मनोरमागंज, भानपुरा, भोरासला और बसंत विहार शाखा, उज्जैन की तराना शाखा सम्मिलित है। साथ ही सीहोर की बुदनी, राजगढ़ की खिलचीपुर और कुरावर, निवाड़ी की आप देखिए ओरछा, खंडवा की मूंदी, खरगोन की महेश्वर, दमोह की पलांदी चौराहा, अनूपपुर की बिजोरी, मंडला की नैनपुर, रीवा की गोल पार्क, सतना की पन्ना रोड और आगरा मालवा की नरखेड़ा शाखा भी इसमें शामिल देखने को मिलेगी। आगे आप देखेंगे 6 फरवरी 2023 को खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022 में मध्य प्रदेश के महेश्वर के सहस्त्रधारा में जारी केनोम स्लालोम प्रतियोगिता में मध्य प्रदेश ने दो स्वर्ण पदक जीते हैं। और आप देखेंगे पहली बार खेलो इंडिया यूथ गेम्स में शामिल केनोए और या वाटर स्लालोम इवेंट के ल, के लड़कों के के टू इवेंट में पिदोम सिंह राठौर ने बाजी मारी है। एमराल्ड इंटरनेशनल स्कूल के छात्र ने 300 मीटर कोर्स पूरा करने के लिए पाँच आठ सौ पचास सेकंड समय लिया है और स्वर्ण पदक जीता है, जबकि दूसरे स्थान पर रहे मेघालय के प्रिंस गेन कुरवाह ने नौ अंठावन दशमलव अंठानवे दशमलव तीन सौ दस सेकंड समय लिया है। गुजरात के अनक चौहान ने को तीसरा स्थान मिला है। अनक ने एक सौ चार दशमलव जीरो तीस सेकंड में रेस पूरी की है। और इसी तरह लड़कियों के कैनोए स्लालोम सी टू इवेंट में मध्य प्रदेश की मानसी बाथम ने बाजी मारी है। मानसी से 250 मीटर कोर्स पर रेस पूरी करने के लिए पाँच सौ छियानवे सेकंड समय लिया है और स्वर्ण पदक जीता है। प्रीति पाल हरियाणा की उन, उनसे काफी पीछे आप देखिए चार सौ इक्यानवे दशमलव एक सौ बहत्तर सेकंड के साथ दूसरे और धृति मारिया आप देखेंगे पाँच सौ उनसठ दशमलव ये आप देखेंगे कि एक सौ बीस सेकंड के साथ तीसरे स्थान पर ही है। चलिए, तो ये पहला दूसरा तीसरा याद रखिएगा। सेकंड मुझे लगता है पहले वाले को याद रखा करिएगा, बाकी को याद रखना जरूरी नहीं लगता है। अगर आपके पास क्षमता है तो आप लोग रख सकते हैं। सात फरवरी 2023 को मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की अध्यक्षता में मंत्रालय में मंत्रिपरिषद की बैठक हुई है, जिसमें अनेक महत्वपूर्ण निर्णय लिए गए हैं। कौन कौन से निर्णय? मंत्रिपरिषद द्वारा निर्णय लिया गया कि स्वर्गीय आर एस राठौर अपर संचालक आर्थिक एवं सांख्यिकी की कोरोना संक्रमण के कारण 19 अप्रैल 2021 को मृत्यु हो जाने के फलस्वरूप उनकी विवाहित पुत्री सिद्धा माल, मालवी को पात्रता न होते हुए भी मानवीय आधार और उच्च न्यायालय खंडपीठ इंदौर के निर्णय के अनुरूप विशेष प्रकरण बनाते हुए अनुकंपा नियुक्ति प्रदान की जाए। और इसके साथ ही सामान्य प्रशासन विभाग द्वारा जारी अनुकंपा संबंधी आदेश 29 सितंबर 2014 के प्रावधानों में मंत्रिपरिषद द्वारा नीतिगत निर्णय भी लिया गया और अनुकंपा नियुक्ति के लिए पुत्र और पुत्री दोनों को समान अधिकार हैं, चाहे पुत्री विवाहित ही क्यों ना हो। इस संबंध में सामान्य प्रशासन विभाग नीति में आवश्यक संशोधन करेगा। और मंत्रिपरिषद द्वारा पशुपालन एवं डेयरी विभाग में 2022-23 में मुख्यमंत्री पशुपालन विकास योजना में 150 करोड़ रुपए का बजट प्रावधान किया गया है।
और आप देखिए पशुपालन एवं डेयरी विभाग के अंतर्गत विभाग के अंतर्गत पूर्व में मंत्रिपरिषद ने से स्वीकृति मुख्यमंत्री पशुपालन विकास योजना में समाकित विशेष पिछड़ी जनजाति हेतु स्वीकृत घटक मुख्यमंत्री दुधारू गाय पिताय कार्यक्रम में संशोधन किए गए हैं। अब इस योजना में मुख्यमंत्री दुधारू पशु पिदाय कार्यक्रम में बेगा जनजाति के साथ सहरिया भारिया विशेष पिछड़ी जनजातियों को भी शामिल किया गया है। और आप देखेंगे इस कार्यक्रम में दुधारू गाय की इकाई के साथ दुधारू दुधारू भैंस की इकाई को भी शामिल किया गया है। और इस कार्यक्रम में दुधारू गाय के साथ दुधारू भैंस को भी सम्मिलित करने के परिप्रेक्ष्य में योजना का नाम मुख्यमंत्री दुधारू गाय प्रदाय कार्यक्रम के स्थान पर विशेष पिछड़ी जनजातियों के लिए मुख्यमंत्री दुधारू पशु प्रदाय कार्यक्रम किया गया है। और मंत्रिपरिषद ने राज्य में गत वर्ष से लागू नवीन और नवकरणीय ऊर्जा नीति 2022 में स्टोरेज आधारित परियोजनाओं के विकास को मान्य भी किया है। और इसी कड़ी में मंत्रिपरिषद द्वारा पंप हाइड्रो स्टोरेज परियोजनाओं के क्रियान्वयन और निविदा प्रक्रिया संपादित करने का निर्णय लिया है। और इस निर्णय से नवकरणीय ऊर्जा परियोजनाओं से प्राप्त ऊर्जा की निरंतरता और अधिक सुनिश्चित होगी और ग्रिड स्थायित्व में भी लाभ होगा। और राज्य में पंप हाइड्रो परियोजना के विकास के लिए लिए नवीन और एवं नवकरणीय ऊर्जा विभाग द्वारा प्रस्तावित योजना को अनुमोदन प्रदान करते हुए विस्तृत दिशा निर्देश निर्देशिका बनाने संशोधन स्पष्टीकरण दिए जाने के लिए विभाग को अधिकृत किया गया है। और आप देखिए मंत्रिपरिषद द्वारा मुख्य सचिव की अध्यक्षता में गठित साधिकार समिति की अनुशंसा अनुसार स्टेट डाटा सेंटर के विस्तार संचालन और नवीन डिजास्टर रिकवरी साइट की नेशनल डाटा सेंटर भुवनेश्वर में स्थापना और वर्तमान में स्थापित हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर को अपग्रेड करने के लिए कुल परियोजना व्यय एक सौ इकसठ करोड़ पंचानवे लाख रुपए का अनुमोदन किया गया है इसमें। आगे आप देखेंगे सात फरवरी 2023 की घटना है। मध्य प्रदेश के नगरीय विकास एवं आवास मंत्री भूपेंद्र सिंह ने जानकारी दी है कि मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान द्वारा की गई घोषणा के अनुसार शासकीय भूमियों को अतिक्रमण से मुक्ति मुक्त कराने के बाद उपलब्ध भूमि पर आवासहीन आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग ईडब्ल्यूएस के लिए आवास निर्माण के लिए स्वराज नीति 2023 का मंत्रिपरिषद द्वारा अनुमोदन कर दिया गया है। अच्छी पहल। जिला प्रशासन द्वारा अतिक्रमण से मुक्त कराई गई शासकीय भूमि का स्वयं संसाधन के रूप में समुचित उपयोग करते हुए आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग ईडब्ल्यूएस के लिए स्वराज कॉलोनी में आवास निर्माण में आवश्यक अधोसंरचना कार्यों और सामुदायिक सुविधाओं के निर्माण किए जाने तथा स्वराज कॉलोनी के निर्माण के लिए उचित वित्तीय संसाधन जुटाने और शहरी क्षेत्रों के उक्त भूखंडों को सुसंगत योग्य घने घनत्व से विकास सुनिश्चित करने के लिए यह नीति तैयार की गई है। और इस नीति का उद्देश्य बिना शासकीय बजटीय सहायता के पुनर्घनत्वीकरण नीति के अनुरूप स्वराज कॉलोनी के तहत ईडब्ल्यूएस श्रेणी इस श्रेणी में आवासहीनों की किफायती आवास प्रदान करना और अतिक्रमण से मुक्ति की गई भूमि का शहर के विकास के लिए सर्वोत्तम उपयोग करना है। और इस नीति के मुख्य बिंदु निम्न हैं। एक अप्रैल 2020 के बाद अतिक्रमण से मुक्त कराई गई शासकीय भूमि पर आवासहीन और आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों के लिए आवास निर्माण की योजना है। और अतिक्रमण से मुक्त कराई गई भूमि का एक टुकड़ा निजी डेवलपर को सौंपा जाएगा और जिसके बदले आप देखिए शेष भूमि में ईडब्ल्यूएस आवास के लिए स्वराज टावर बनेगा। निजी डेवलपर को दिए जाने वाले भूखंड के आरक्षित मूल्य की गणना लोक परिसंपत्ति प्रबंधन विभाग की स्थापन स्थापित नीति के अनुसार खुली निविदाओं के आधार पर की जाएगी और छोटे शहरों में मल्टी स्टोरी के स्थान पर 450 वर्ग फीट तक के आवासीय पट्टे पर कॉलोनी विकसित किए जा सकेंगे। और परियोजना में आप देखिए स्वराज कॉलोनी के लिए समस्त आवश्यक अधोसंरचना जैसे सड़क, जल प्रदाय, बिजली, बगीचा, सामुदायिक भवन और आवश्यकता होने पर स्कूल एवं डिस्पेंसरी भी बना कर दी जाएगी। और निर्माण होने के बाद इकाइयों का आवंटन कमजोर आय वर्ग के आवासहीन लोगों को प्रधानमंत्री आवास योजना की पात्रता फार्मूले के आधार पर जिला स्तर पर किया जाएगा। और विशेष परिस्थितियों में झुग्गी बस्तियों का पुनर्वास तथा शासकीय परियोजनाओं जैसे सड़क इत्यादि में आवश्यकता होने पर पुनर्वास भी किया जा सकता है। और योजना के क्रियान्वयन के लिए अन्य सभी प्रक्रियाएं और राज्य में स्थापित रेसिडेंस रिडिफेस डिसिफिकेशन नीति 2022 के अनुसार रहेगी। और स्वराज टावर कॉलोनी निर्माण के बाद अगले पांच सालों तक डिफेक्ट लाइबिलिटी पीरियड के अंतर्गत विकास और तीन वर्ष तक कॉलोनी का रखरखाव, संचालन, मरम्मत का दायित्व निजी डेवलपर का होगा। तो गरीबों के लिए आप देखते हैं एक तरह से आवास की बात हो रही है। ये आप देखेंगे 8 फरवरी 2023 को मध्य प्रदेश के उज्जैन के माधव सेवा न्यास में जारी खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022 में मलखम्ब मुकाबले में मेजबानी मध्य प्रदेश ने दो स्वर्ण और दो स्वर्ण एक रजत पदक और भारोत्तोलन में एक स्वर्ण पदक अपने नाम किया है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और लड़कों के व्यक्तिगत ऑल ऑलराउंड इवेंट में प्रणव ने 26.50 अंक के साथ स्वर्ण जीता है, जबकि मध्य प्रदेश की टीम ने रैंकिंग लड़के लड़कियों और संयुक्त का स्वर्ण 207.20 अंकों के साथ जीता है। और लड़कियों के व्यक्तिगत ऑलराउंड ऑलराउंड इवेंट में मध्य प्रदेश की सिद्धि गुप्ता ने रजत जीता है। और मलखम्ब में आप देखें लड़कों के व्यक्तिगत ऑलराउंडर इवेंट में शार्दुल महाराष्ट्र 26.10 अंकों के साथ दूसरे और राकेश वेरेडा छत्तीसगढ़ के आप देखें इन्होंने 25.90 अंक के साथ तीसरे स्थान पर रहे हैं। और टीम रैंकिंग का रजत महाराष्ट्र दो सौ पाँच दशमलव साठ को और कांस्य पदक कांस्य छत्तीसगढ़ दो सौ एक दशमलव पच्चीस को मिला है। और सिद्धि ने लड़कियों के इवेंट में आप देखें सत्तर दशमलव तीस सत्रह दशमलव तीस अंकों के साथ दूसरा स्थान पाया है। इस स्पर्धा का स्वर्ण महाराष्ट्र की समीक्षा सुराड़कर ने जीता है। कांस्य पदक महाराष्ट्र की ही तनुश्री जाधव को मिला है। और इस तरह मध्य प्रदेश के वेल वेलुरु अजय बाबू ने भारोत्तोलन में इक्यासी किलोग्राम वर्ग वर्ग भाग में स्वर्ण पदक, बेलुरु ने स्नैच 135 किलोग्राम और क्लीन एंड जर्क में एक सौ बासठ किलोग्राम, कुल छह दो सौ संतानवे किलोग्राम के साथ पहला स्थान हासिल किया है इसमें। अगली खबर आप लोग देखेंगे 8 फरवरी 2023 को एमपी फार्म गेट ऐप और आईएएफ अंतर्गत कृषि विश्वविद्यालय जो जबलपुर में आप देखते हैं, इसमें आयोजित कार्यशाला में मध्य प्रदेश के किसान कल्याण और कृषि विकास मंत्री कमल पटेल ने बताया कि कृषि अधोसंरचना मध्य के क्रियान्वयन में मध्य प्रदेश देश में प्रथम स्थान पर है।
और आई ए I F योजना में कृषि अधोसंरचना निर्माण के लिए तीन प्रतिशत ब्याज छूट पर बैंक से ऋण लेकर वेयर हाउस, कस्टम हायरिंग सेंटर और cold storage, grading unit, primary processing unit आदि के कार्य किए जा रहे हैं। मध्य प्रदेश में ए I F योजना में अभी तक पचास से सत्तर पाँच हज़ार सत्तर प्रकरणों में तीन हज़ार नौ सौ तीस करोड़ से तिरसठ लाख रुपए की स्वीकृत कर कर मध्य प्रदेश देश में प्रथम स्थान पर आया। और तक इसमें आप देखें पैंतालीस सौ बावन प्रकरणों में से तीन हज़ार चालीस करोड़ रुपए की राशि वितरित की जा चुकी है, जो दूसरे राज्यों की तुलना में आप देखेंगे सर्वाधिक देखने को मिलता है, सबसे ज़्यादा। फिर आप देखें 9 फरवरी 2023 को खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022 में मध्य प्रदेश के खिलाड़ियों ने रोइंग में दो स्वर्ण पदक और दो रजत और तीन कांस्य पदक, कुल सात पदक जीते हैं ये। और राजधानी भोपाल के बड़े तालाब पर रोइंग में बालिका वर्ग के सिंगल स्किल में मध्य प्रदेश की मोनिका भदौरिया ने स्वर्ण पदक जीता है। रोइंग की बालिका डबल स्किल में मध्य प्रदेश की संतोष यादव और जिज्ञासा रीगर की जोड़ी ने रजत पदक जीता है। रोइंग बालक वर्ग की सिंगल स्किल में मध्य प्रदेश के प्रभाकर राजावत ने रजत पदक जीता है। रोइंग के डबल स्कल में मध्य प्रदेश के अंकित सेंधव और सेधव और हरिओम ठाकुर की जोड़ी ने रजत पदक जीता है। रोइंग की कॉकलेस पेयर में मध्य प्रदेश के गोपाल ठाकुर और योगेश ठाकुर की जोड़ी ने रजत पदक जीता है। रोइंग के कॉकलेस फोर में मध्य प्रदेश के छोटू नाथ, बंटी सेंधा और वेदांश और धीरज वर्मा ने कांस्य पदक इसमें जीता है। आगे आप देखेंगे ये नौ फरवरी 2023 को केंद्रीय पर्यटन और संस्कृति मंत्री जी किशन रेड्डी ने ग्रेटर नोएडा में के इंडिया एक्सपो सेंटर में दक्षिण एशिया की सबसे बड़ी बड़ी यात्रा और पर्यटन प्रदर्शनी South Asia Travel and Tourism Exchange S A T T दो हज़ार तेईस के तीसवें संस्करण का उद्घाटन किया। इसमें मध्य प्रदेश टूरिज्म बोर्ड भागीदारी कर रहा है और मध्य प्रदेश टूरिज्म बोर्ड द्वारा S A T T E दो हज़ार तेईस के माध्यम से यात्रा पर्यटन उद्योग से जुड़े विभिन्न हितधारकों को प्रदेश के पर्यटन स्थल, स्थापत्य कला, संस्कृति और प्राकृतिक सौंदर्य से अवगत कराया जा रहा है। हितधारकों को राज्य के परिवहन सुगमता, सुरक्षित वातावरण, नागरिकों के अतिथ्य भाव के बारे में भी जानकारी दी जा रही। कार्यक्रम स्थल में मध्य प्रदेश टूरिज्म बोर्ड का स्टॉल क्रमांक आप देखें एक से साठ हॉल क्रमांक नौ में लगाया गया था और स्टॉल पर आगंतुकों को ऑक्यूलस की सहायता से वर्चुअल रियलिटी तकनीक से सांची, अमरकंटक, नर्मदा और अन्य गंतव्यों का आभासी पर्यटन कराया जा रहा है। और आप देखेंगे कि एस ए टी टी दो हज़ार तेईस में मध्य प्रदेश टूरिज्म बोर्ड का भागीदार भागीदारी करने के उद्देश्य अपने विभिन्न हितधारकों से मिलना, हिंदुस्तान के दिल मध्य प्रदेश में घरेलू विदेशी पर्यटकों की संख्या बढ़ाने के अवसर सृजित कर, करना है। और याद रहे इस प्रदर्शनी का आयोजन 9 से 11 फरवरी तक किया जाएगा। अगली खबर आप देखें 10 फरवरी 2023 को मध्य प्रदेश के इंदौर नगर निगम द्वारा ग्रीन बॉन्ड जारी किया गया, जिसे आमजन और निवेशकों में कुछ घंटों में ही खरीद कर नंबर वन बना दिया है।
और इस उपलब्धि के पीछे इंदौर की साख प्रमुख आधार है। प्रदेश के किसी नगरीय निकाय ने देश के प्रथम ग्रीन पब्लिक बॉन्ड के माध्यम से इस क्षेत्र में उपलब्धि प्राप्त की है। और इंदौर नगर निगम द्वारा सौर ऊर्जा क्षेत्र में संयंत्र स्थापित किए जाने जारी ग्रीन बॉन्ड इश्यू के माध्यम से सिर्फ दो घंटे की अवधि में 300 करोड़ रुपए के निवेश प्रस्ताव सामने आए हैं और बाजार बंद होने तक यह राशि करीब 650 करोड़ रुपए हो गई है। और ओवर सब्सक्राइब की स्थिति को आर्थिक क्षेत्र के विशेषज्ञों ने विशेष उपलब्धि माना है। और इंदौर स्वच्छता के क्षेत्र में देश में निरंतर छह बार प्रथम आने के साथ ही अब ग्रीन बॉन्ड के माध्यम से नई उपलब्धि अर्जित करते हुए एक ब्रांड बन चुका है। स्वच्छता के जो सर्वेक्षण आते हैं उस पर टॉप बना हुआ है आपका इंदौर, समझ रहे हैं? दस फरवरी 2023 को राष्ट्रीय मेरिट कम मीन्स छात्रवृत्ति परीक्षा में सफलता के आधार पर राज्य शिक्षा के केंद्र में ने प्रदेश के जिलों और विकासखंडों की रैंकिंग निर्धारित की है। इस परीक्षा के आधार पर घोषित रैंकिंग में दमोह जिला का प्रथम स्थान रहा है और जबकि निवाड़ी जिला सबसे निचले पायदान पर है। और जिलों के साथ ही विकास खंडों के प्रदर्शन को भी राज्य स्तर से परखा गया है और जिसके अनुसार प्रदेश में आप देखिए सर्वाधिक उत्कृष्ट कार्य कर रीवा जिला मुख्यालय रीवा विकासखंड प्रथम स्थान पर और डिंडोरी जिले का बजाग विकासखंड अंतिम स्थान पर है। और याद रहे राष्ट्रीय मीन्स कम मेरिट छात्रवृत्ति परीक्षा में शासकीय विद्यालयों की कक्षा आठ में अध्ययनरत विद्यार्थी सम्मिलित होते हैं और इस परीक्षा में सफल विद्यार्थियों को उसकी उनकी आगे की पढ़ाई के लिए कक्षा नौवीं से बारहवीं तक प्रति प्रति वर्ष बारह हजार रुपये की छात्रवृत्ति प्राप्त होती है। सत दो, सत दो हज़ार बाईस तेईस की यह परीक्षा छः नवंबर दो हज़ार बाईस को संपन्न हुई और जिसमें इस बार मध्य प्रदेश के रिकॉर्ड दो लाख बावन विद्या बावन विद्यार्थियों के द्वारा सहभागिता की गई इसमें। और इस परीक्षा के परिणाम का राज्य शिक्षा केंद्र ने विस्तृत विश्लेषण कर जिलों और विकासखंडों की रैंकिंग निर्धारित की, जिसमें चार मुख्य मापदंड के आधार पर जिलों के आंकड़ों का विश्लेषण किया गया है। और कुल नामांकित विद्यार्थियों के अनुपात में परीक्षा में सम्मिलित विद्यार्थियों की संख्या, परीक्षा फल का औसत स्कोर, परीक्षा फल का उत्कृष्ट स्कोर, राज्य की मेरिट सूची में प्रथम सौ आए विद्यार्थियों की संख्या को मापदंड के रूप में रखा गया है। यह विश्लेषण गुणवत्ता शिक्षा के प्रयासों का एक कड़ी है, जिसके माध्यम से राज्य शिक्षा केंद्र शिक्षा की गुणवत्ता का मैदानी स्तर पर पता कर सकते हैं, जहां कुछ कमी है वहां आवश्यक सुधारात्मक पहल की जा सकती है। तो बच्चों के लिए अच्छी बात हो रही है। ये 10 फरवरी 2023 को खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022 में मध्य प्रदेश पुरुष हॉकी टीम ने फाइनल मुकाबले में में हॉकी का पावर हाउस कहे जाने वाले उड़ीसा को तीन दो से मात देकर गोल्ड मेडल, जबकि महिला हॉकी टीम ने रजत पदक जीता है। उड़ीसा को हराया फाइनल में, तब गोल्ड मिला है। मध्य प्रदेश की महिला हॉकी टीम ने झारखंड की टीम को फाइनल में कड़ी टक्कर दी और प्रदेश की लड़कियों लड़कियां बेहतर प्रदर्शन करते हुए एक एक से बराबरी करने में सफल हो गई थी, लेकिन पेनाल्टी शूटआउट में वे चार के मुकाबले तीन गोल ही कर सकी, उन्हें रजत पदक से संतोष करना पड़ा। और पुरुष और एवं महिला हॉकी प्रतियोगिता का प्रतियोगिताओं का फाइनल एमपी हॉकी अकादमी ग्वालियर में खेला गया। और पुरुष वर्ग में आप देखिए पंजाब ने झारखंड को दो जीरो से हराकर कांस्य पदक जीता। वहीं महिला वर्ग में हरियाणा ने उड़ीसा को एक जीरो से हराकर कांस्य पदक जीता है। खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022 में पदक तालिकाओं में मध्य प्रदेश तीसरे क्रम पर आया है। कितने? तीसरे क्रम पर आया है।
अगली खबर है आपकी, 11 फरवरी 2023 को मध्य प्रदेश में आयोजित खेल इंडिया यूथ गेम्स 2022 का समापन हुआ है और जिसमें आप देखेंगे कि मध्य प्रदेश ने उनतालीस स्वर्ण पदक के साथ तीसरा स्थान हासिल किया है। और खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022 में छप्पन स्वर्ण, पचपन रजत और 50 कांस्य पदक सहित कुल 161 पदक प्राप्त कर ओवरऑल महाराष्ट्र चैंपियन रहा है, पहले स्थान पर रहा है। वहीं इकतालीस स्वर्ण, बत्तीस रजत और पचपन कांस्य सहित कुल 128 पदक प्राप्त करके हरियाणा दूसरे स्थान पर आया है। और मध्य प्रदेश आप देखिए उनतालीस स्वर्ण पदक, तीस रजत और बीस कांस्य पदक के साथ छियानवे पदक प्राप्त करके तीसरे स्थान पर है। पहले पर महाराष्ट्र, दूसरे पर आप देखें हरियाणा और तीसरे पर मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश ने कायाकिंग और कैनोइंग में ग्यारह स्वर्ण सहित सोलह पदक, एथलेटिक्स में आप देखें छह सहित स्वर्ण सहित गोल्ड सहित चौदह पदक और मल्लखंभे में पांच स्वर्ण सहित कुल नौ पदक प्राप्त कर बेहतर बेहतर प्रदर्शन किया है। और याद रहे पिछले खेलो इंडिया यूथ गेम्स में मध्य प्रदेश देश में आठवें स्थान पर आया था। इस बार प्रदेश ने इन खेलों में प्रगति की है और मध्य प्रदेश में हुआ है तो आप देखते हैं कि उसे फायदा हुआ है। खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022 के समापन समारोह में मध्य प्रदेश के भोपाल के बोट क्लब पर मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने खेलो इंडिया में उत्कृष्ट प्रदर्शन करने वाले खिलाड़ियों को एक पृथक कार्यक्रम में पुरस्कृत और सम्मानित करने की घोषणा की है। और खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022 को आयोजन मध्य प्रदेश में 31 जनवरी से 11 फरवरी 2023 तक किया गया है। और यह खेलो इंडिया यूथ गेम्स का पांचवा संस्करण था और इस इनका पहला पहली बार आयोजन 2018 में राजधानी दिल्ली में आयोजित हुआ था। तो 2018 में पहली बार हुआ था और याद रही नई दिल्ली में, इस बार मध्य प्रदेश में हुआ है। मध्य यह संस्करण मध्य प्रदेश के आठ शहरों में आयोजित किया गया, जिसमें आप देखिए राजधानी भोपाल, इंदौर, ग्वालियर, उज्जैन, महेश्वर, जबलपुर, मंडवा, बालाघाट शहर है। इसके अलावा दिल्ली में भी कुछ खेलों का आयोजन हुआ है इसमें। और याद रहे मध्य प्रदेश खेलो इंडिया यूथ गेम्स की मेजबानी करने वाला भारत का पांचवा राज्य है। वर्ष 2018 में नई दिल्ली में हुआ था प्रथम संस्करण और फिर आप देखिए महाराष्ट्र में 2019 में दूसरा संस्करण हुआ था और जबकि असम असम ने साल 2020 का और पिछले संस्करण 2021 में हरियाणा में आयोजित किया गया था। और खेलो इंडिया यूथ गेम्स के इस संस्करण में 27 खेलों को शामिल किया गया, जिसमें वाटर स्पोर्ट्स को खेलों के इतिहास में पहली बार शामिल किया गया। कैने, स्लेलम और कायाकिंग, कैनोइंग, रोइंग जैसे नए खेल इस स्वदेशी खेलों में शामिल हुए। भारत के 36 राज्यों, केंद्र शासित प्रदेशों से 5000 से अधिक एथलीटों ने खेल इंडिया खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022 में हिस्सा लिया है, जहां एथलीटों ने आप देखिए 27 खेलों में नौ सौ तिहत्तर नौ सौ तिहत्तर पदक, जिनमें आप देखिए दो सौ पंचानवे स्वर्ण पदक हैं, दो सौ पंचानवे रजत हैं और तीन सौ तिरासी कांस्य पदक के लिए अपनी चुनौती पेश की। और इस बार आप देखेंगे कि मेजबानी राज्य मध्य प्रदेश ने इन खेलों में सबसे बड़ी टीम चार सौ चौहत्तर एथलीट उतारे थे। ठीक है, अगली खबर आप देखते हैं, ये 13 फरवरी 2023 को मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने इंदौर के सुपर कॉरिडोर में यस टेक्नोलॉजी द्वारा बनाए गए अत्याधुनिक और सबसे बड़े कैंपस का शुभारंभ किया है। कहाँ? इंदौर में। ये आप देखिए 5 एकड़ में 250 करोड़ रुपए की लागत से बने इस कैंपस में 2500 यानी कि 2500 लोगों को रोजगार मिल रहा है और भविष्य में इसका विस्तार 15 एकड़ में होगा और इससे 12,500 लोगों को रोजगार मिलने की संभावना है। और भारत में रोजगार लेने वालों से ज़्यादा रोजगार देने वालों की जरूरत है। इसमें इंदौर और मध्य प्रदेश के युवाओं को प्राथमिकता दी जाएगी। और इस अवसर पर मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने प्रतीक का स्वरूप प्रतीक स्वरूप 5 युवाओं को ऑफर लेटर दिए हैं। और यस टेक्नोलॉजी के सीईओ मनोज बाहेती ने बताया कि वे मध्य प्रदेश के बैतूल के पास एक छोटी सी जगह बैतूल बाजार के रहने वाले हैं और इंदौर के GSITS से इंजीनियरिंग करने के बाद उन्नीस सौ छियानवे में अमेरिका में यस टेक्नोलॉजी की शुरुआत की थी इन्होंने। कब? उन्नीस सौ छियानवे में। आपके मध्य प्रदेश के ही निवासी हैं। तेरह फरवरी 2023 को मध्य प्रदेश के नगरीय विकास एवं आवास मंत्री भूपेंद्र सिंह ने छियासठवीं अखिल भारतीय पुलिस ड्यूटी मीट 2022-23 का शुभारंभ किया है। और all India all India police duty meet में आतंकवाद, नक्स, नक्सलवाद, भ्रष्टाचार जैसी समस्याओं के खिलाफ कार्रवाई के तरीकों को एक दूसरे के साथ साझा किए जाने की जाने से इन समस्याओं पर प्रभावी कर, कार्रवाई करने में पुलिस को मदद मिलेगी। और याद रहे, विगत वर्षों की तुलना में वर्ष 2022 में कुल अपराधों में 19% की कमी आई है। और इस पुलिस मीट के दौरान आप देखिए anti sabotage check, scientific investigation, police photography, videography, computer awareness, dog squad आदि विषयों पर परीक्षाओं के आयोजन से संबंधित विषयों के बारे में पुलिस कर्मियों को के ज्ञान में वृद्धि होगी। और आप मध्य प्रदेश के पुलिस महानिदेशक सुधीर सक्सेना ने कहा है कि मध्य प्रदेश में इसके पहले दो बार पुलिस ड्यूटी मीट हो चुकी है और मीट में विभिन्न प्रदेशों की पुलिस की कॉमन प्रॉब्लम्स पर चर्चा होती है और एक दूसरे के अच्छे कार्यों को कार्यों को शेयर करते हैं। पुलिस ड्यूटी मीट में जितनी भी प्रतिभाएं प्रतियोगिताएं होंगी सभी का संबंध प्रतिदिन के कार्यों से है। और इस पुलिस ड्यूटी मीट में विभिन्न प्रदेशों के चौबीस दल शामिल हैं। और पुलिस ड्यूटी मीट में आप देखें आंध्र प्रदेश, बिहार, बीएसएफ, छत्तीसगढ़, सीआरपीएफ, गुजरात, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, आईटीबीपी, जम्मू कश्मीर, झारखंड, कर्नाटक, केरला, महाराष्ट्र, पंजाब, राजस्थान रेलवे सुरक्षा बल, एसएसबी, तमिलनाडु, तेलंगाना, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, पश्चिम बंगाल और मध्य प्रदेश के दल शामिल हुए हैं इसमें। ठीक है, तो ये भी याद रखिए। अगली खबर आप देखिए, चौदह फरवरी 2023 को मध्य प्रदेश की संस्कृति विभाग के उस्ताद अलाउद्दीन का संगीत एवं कला अकादमी द्वारा वर्ष 2022 से इसके लिए प्रदेश में ललित कलाओं के क्षेत्र में राज्य रूपांकर कला पुरस्कार घोषित किए गए हैं। और याद रहे, आप देखेंगे कि 20 फरवरी 2023 को खजुराहो में खजुराहो नृत्य समारोह के शुभारंभ अवसर पर राज्य राज्य रूपांकर कला पुरस्कार में 10 राज्य स्तरीय पुरस्कार प्रदान किए गए हैं।
और पुरस्कार के लिए घोषित कलाकारों को इक्यावन हजार रुपये की सम्मान राशि प्रशस्ति पत्र से सम्मानित किया जाएगा। और साथ ही पुरस्कृत और चयनित कलाकृतियों की प्रदर्शनी 20 से 26 फरवरी 2023 तक खजुराहो नृत्य समारोह स्थल में लगेगी। और राज्य रूपंकर कला पुरस्कारों में वर्ष 2022-23 के लिए देवकृष्ण जटाशंकर जोशी पुरस्कार जबलपुर के अमित कुमार सिंह को उनकी कलाकृति द शाइनिंग मेकर के लिए दिया जाएगा। और मुकुंद साखाराम भांड पुरस्कार आप देखेंगे भोपाल की समीक्षा राठौर को, को शीर्षक विहीन के लिए प्रदान किया जाएगा। वहीं राज्य रूपंकर कला पुरस्कारों में 2022-23 के लिए सैयद हैदर रजा पुरस्कार भोपाल के पॉपिल मन्ना को डेप्थ ऑफ फेयरनेस फेयर नेशन के लिए और दत्तात्रेय दामोदर देवलालीकर पुरस्कार धार के प्रेम कुमार को अनटाइटल एक के लिए और जगदीश स्वामीनाथन पुरस्कार भोपाल के मानसिंह व्याम को जिंदगी एक सफर के लिए, विष्णु चिंचालकर पुरस्कार इंदौर के उपेंद्र उपाध्याय को सेमल की बहार के लिए, नारायण श्रीधर बिंदे पुरस्कार ग्वालियर के ओम प्रकाश माहौर को रंगों का बचपन के लिए और रघुनाथ कृष्ण फड़के पुरस्कार भोपाल के गिरीश बा और उरकुड़े को अनटाइटल टू के लिए, राम मनोहर सिन्हा पुरस्कार भोपाल की शिवानी दुबे को और हिस्टो हिस्टोरिसिटी छह के लिए और लक्ष्मी शंकर राजपूत पुरस्कार जबलपुर की अंजलि राउत को पेंटेड क्वीन एक के लिए प्रदान किया जाएगा। इसमें ये भी देखने को मिलेगा। अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं। चौदह फरवरी 2023 को मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने भोपाल के जगदीशपुर इस्लाम नगर के चमन महल में गौरव दिवस कार्यक्रम के अवसर पर जगदीशपुर के नामकरण शिला का अनावरण किया है। इस्लामपुर इस्लाम नगर आप देखेंगे अब जगदीशपुर के नाम से जाना जाएगा। नाम बदलने की होती रहती है ना कोशिश। वही मध्य प्रदेश के राजस्व विभाग द्वारा एक फरवरी 2023 को राजपथ पर अधिसूचना जारी की गई है, जिसमें नाम में बदलाव की सूचना दी गई है। और इस अधिसूचना में लिखा गया है कि गृह मंत्रालय की पत्रिका संसूचित अनापत्ति के अनुकरण के बाद भोपाल जिले के इस्लाम नगर गांव का नाम परिवर्तन करके ये किया जा रहा है। यह अधिसूचना मध्य प्रदेश राज्यपाल के नाम से जारी की गई है। और इस अवसर पर मुख्यमंत्री ने 26 करोड़ इकहत्तर लाख छियासी हजार करोड़ रुपए के कार्यों का लोकार्पण और शिलान्यास भी किया है। देखिए, केंद्र में राष्ट्रपति की बात कर लीजिए, राज्यों में राज्यपाल। और मैं इतना कहता हूं कि कहने के लिए वास्तविक शक्तियां इनके पास है, कह देते हैं कि नाम मात्र की शक्तियां इनके पास हैं, दुनिया भर की बातें चलती रहती है। लेकिन एक बात याद रखिएगा कि राज्यपाल हो चाहे राष्ट्रपति हो, ये अपने मन से खाना कौन सा खाना है ये तय कर पाते हैं। बाकी का काम आप देखते हैं कि प्रधानमंत्री ही तय करते हैं। ये बात आप लोग क्लियर समझिए। अब आप देखिए, द्रौपदी मुर्मू आपकी राष्ट्रपति हैं, इन्हें किसने बनाया? बीजेपी ने बनाया। आपको लगता है कि बीजेपी की बात नहीं मानेंगे? मानना पड़ेगा, स्वाभाविक सी पहले से ये बातें तय चली जाती हैं, ठीक है। और जगदीशपुर में भोपाल जिले में स्थित एक ग्राम पंचायत है। यह तहसील हुजूर में फंदा ब्लॉक के अंतर्गत आती है। और पूर्व में जगदीशपुर इस्लाम नगर भोपाल रियासत की राजधानी हुआ करती थी। और जगदीशपुर देवड़ा राजपूतों का गढ़ था और जगदीशपुर को राजपूत शासकों ने बसाया था। और सत्रह सौ आप देखें पंद्रह से सत्रह सौ पंद्रह से पहले यहाँ के शासक नरसिंह देवड़ा चौहान थे।
और 308 साल पहले औरंगजेब की मौत के बाद उनकी उसकी सेना का एक सैनिक दोस्त मोहम्मद खान भागकर उत्तर प्रदेश मालवा मंगलगढ़ होते हुए जगदीशपुर पहुंच गया था। पहले उसने जगदीशपुर पर हमला किया और जिसमें उसे करारी शिकस्त भी मिली। उसके बाद दोस्त मोहम्मद खान ने राजा नरसिंह देवड़ा को भोजन पर आमन निमंत्रण दिया और भोजन करते समय उसकी हत्या कर दी थी। फिर कहते हैं कि दोस्त मोहम्मद खान ने जगदीशपुर पर अभी का इसका अधिकार हो गया था और इस्लामाबाद इस्लामा इस्लाम नगर इसका नाम, नाम रख दिया था। और बहुत सारे आप देखिए उत्तर प्रदेश में चले जाइए, देश भर में नाम बदलते रहते हैं। जगदीशपुर का किला अपनी वास्तुकला के लिए जाना जाता है। पर्यटन स्थल जगदीशपुर में गौंड महल, रानी महल और चमन महल यहाँ देखने को मिलते हैं, प्रमुख महल है ये। ये आप देखिए 19 फरवरी 2023 को मुख्यमंत्री की अध्यक्षता में मंत्रिपरिषद की बैठक में जानकारी दी गई कि मध्य प्रदेश को सिंचाई के क्षेत्र में बेहतर कार्य करने के लिए उत्कृष्ट राज्य के रूप में चुना गया है। और बैठक में जानकारी दी गई है केंद्रीय सिंचाई ऊर्जा ब्यूरो द्वारा मध्य प्रदेश को सीबीआईपी अवार्ड प्रदान किया गया है। और मुख्यमंत्री ने नेतृत्व में विगत पंद्रह वर्षों में सिंचाई क्षमता को सात लाख हेक्टेयर से बढ़ाकर पैंतालीस हेक्टेयर तक पहुंचाया है। और विगत तीन वर्षों में मध्य प्रदेश पाइप प्रणाली के माध्यम से अधिकतम क्षेत्र में सिंचाई करने वाला देश का पहला राज्य भी बन गया है और इसीलिए इसे पुरस्कार भी दिया गया है। ये 19 फरवरी 2023 को मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की अध्यक्षता में हुई मंत्रिपरिषद की बैठक में शराब को हतोत्साहित करने के निर्णय के साथ ही कई अन्य महत्वपूर्ण निर्णय लिए गए हैं। और देखिए जब मंत्रिपरिषद की बैठक होगी तो स्वाभाविक सी बात है बहुत सारे निर्णय लिए जाएंगे। मंत्रिपरिषद ने प्रदेश में शराब को हतोत्साहित करने के लिए कई महत्वपूर्ण निर्णय लिए हैं। प्रदेश में शराब के सभी अहाते और सौ बार बंद किए जाएंगे। मदिरा दुकानों में बैठकर मदिरा पीने की अनुमति नहीं होगी। अब अगर आपको पीना है तो घर ले जाइए। शराब की दुकानों के लिए शैक्षणिक और धार्मिक संस्थानों के आसपास 50 मीटर के दायरे को बढ़ाकर 100 मीटर कर दिया गया, यानी कि 100 मीटर के दायरे में दुकानें नहीं होगी। शराब पीकर वाहन चलाने वाले के ड्राइविंग लाइसेंस निलंबित करने और सजा के प्रावधान कड़े किए गए हैं। मंत्रिपरिषद ने राजस्व पुस्तक परिपत्र छह चार परिशिष्ट एक में संशोधन करते हुए राहत राशि में वृद्धि करने का आप देखेंगे कि निर्णय लिया है। और निर्णय अनुसार शरीर के किसी अंग अथवा आंख का आंख आंखों की हानि के लिए चालीस परसेंट और साठ परसेंट तक अपंगता होने पर उनसठ हजार सौ रुपये के स्थान पर आप देखिए चौहत्तर हजार रुपये प्रति व्यक्ति और साठ परसेंट से अधिक अपंगता होने पर दो लाख रुपये के स्थान पर दो लाख पचास हजार रुपये दिए जाएंगे। और इसी तरह गंभीर रूप से घायल व्यक्ति को एक सप्ताह से अधिक दिनों तक अस्पताल में भर्ती रहने पर बारह हजार सात सौ रुपये के स्थान पर सोलह हजार सोलह हजार रुपये प्रति व्यक्ति और एक सप्ताह से कम अवधि के लिए अस्पताल भर्ती होने पर आप देखिए चार हजार तीन सौ रुपये के स्थान पर पाँच हजार चार सौ रुपये प्रति व्यक्ति दिया जाएगा। ये बढ़ोतरी की गई है। बाढ़ की स्थिति में भूमि और अन्य नुकसान के लिए सहायता। कृषि योग्य भूमि वाले खेतों में रेत या पत्थर तीन इंच से अधिक आ जाने पर पहाड़ी क्षेत्र में किसी योग्य भूमि पर मलबा हटाने के लिए फिश फार्म डिस्टल्टिंग या पुनर्स्थापन अथवा मरम्मत सफाई के लिए राहत बारह हजार आप देखें दो सौ रुपये के स्थान पर अठारह हजार रुपये प्रति हेक्टेयर दिया जाएगा। और इस तरह भूस्खलन, हिमस्खलन, नदियों के रास्ता बदलने के कारण सीमांत या लघु कृषकों की भूमि स्वामित्व की भूमि के नष्ट होने पर राहत सैंतीस हजार पाँच सौ रुपये के स्थान पर आप देखिए सैंतालीस हजार रुपये प्रति हेक्टेयर कर दिया गया है, बढ़ा दिया गया है। पशु, पक्षी और मुर्गी मुर्गा ये हानि के लिए आर्थिक सहायता, तो आप देखें दुधारू पशु, गाय, भैंस, ऊंट आदि के लिए राहत राशि तीस हजार रुपये प्रति पशु के स्थान पर सैंतीस हजार पाँच सौ रुपये कर, और भेड़, बकरी, सुअर के लिए राहत तीन हजार रुपये के स्थान पर चार हजार रुपये कर दिया गया है। गैर दुधारू पशु ऊंट, घोड़ा, बैल, भैंसा आदि के लिए राहत राशि पच्चीस हजार रुपये प्रति पशु के स्थान पर बत्तीस हजार रुपये प्रति पशु कर दिया गया है। और बछड़ा, गाय, भैंस, गधा, पौनी, खच्चर हेतु राहत सोलह हजार रुपये प्रति पशु के स्थान पर बीस हजार रुपये कर दिया गया है। और अस्थायी पशु शिविर में रखे गए बड़े पशुओं के लिए सत्तर रुपये सत्तर रुपये पशु प्रति दिवस के स्थान पर अस्सी रुपये और छोटे पशुओं के लिए पैंतीस रुपये प्रति पशु प्रति दिवस के स्थान पर पैंतालीस रुपये कर दिया गया है। और इसी तरह आप देखिए मुर्गी मुर्गा हानि के लिए साठ रुपये दस सप्ताह से अधिक आयु के प्रति पक्षी के स्थान पर सौ रुपये प्रति पक्षी कर दिया गया है। बाढ़ और तूफान से प्रभावित मछुआरों को भी दी जाने वाली सहायता, नाव की आंशिक क्षति होने पर मरम्मत के लिए चार हजार सौ रुपये के स्थान पर छह हजार रुपये कर दिए गए। जाल या अन्य उपकरणों की मरम्मत के लिए दो हजार सौ रुपये के स्थान पर तीन हजार रुपये दिए जाएंगे। नाव नष्ट होने पर बारह हजार रुपये के स्थान पर पंद्रह हजार रुपये कर दिया गया है। इसी तरह नैसर्गिक आपदा यथा सूखा, अतिवृष्टि, बाढ़, भूस्खलन, भूकंप आदि से मछली पालने वालों को मछली बीज नष्ट होने पर प्रभाव प्रभावित हो को आठ हजार दो सौ रुपये के स्थान पर दस हजार रुपये प्रति हेक्टेयर दिया जाएगा। इसमें बुनकरों और हस्तशिल्पों को दी जाने वाली सहायता में भी बढ़ोतरी की गई है। और बहुत सारी आप देखें कि चुनाव है इसी साल 2023 में, तो बहुत सारी योजनाएं लाई जाएंगी। नैसर्गिक आपदा से प्रभावित बुनकर परंपरागत शिल्प के क्षेत्र में काम करने वाले हस्तशिल्प को उनके उपकरण, औजार और उनके द्वारा तैयार माल अथवा कच्चे माल के क्षतिग्रस्त होने पर कच्चे माल या धागा और अन्य तत्व संबंधी तत्व संबंधी रंग, रसायन आदि क्रय करने पर प्रति बुनकर शिल्पी हेतु राहत राशि अधिकतम चार हजार रुपये चार हजार सौ रुपये के स्थान पर पाँच हजार रुपये प्रति शिल्पकार दिया जाएगा इसमें। और आप देखेंगे नष्ट हुए मकानों के लिए आर्थिक अनुदान सहायता, तो पूर्ण नष्ट मरम्मत योग्य नहीं है और गंभीर रूप से क्षतिग्रस्त जहां क्षति पचास परसेंट से अधिक हो, पक्के कच्चे मकान के लिए वास्तविक क्षति के आकलन के आधार पर राहत राशि अधिकतम पंचानवे हजार सौ रुपये के स्थान पर अब मैदानी इलाकों में एक लाख बीस हजार और पहाड़ी इलाकों में आप देखेंगे एक लाख तीस हजार रुपये दी जाएगी। झुग्गी झोपड़ी, झुग्गी झोपड़ी से तात्पर्य कच्चे घर से निम्न फूस, मिट्टी, प्लास्टिक सीट आदि से निर्मित होते हैं ना, उन्हीं की बात हो रही है। इनके पूर्ण नष्ट होने पर राहत राशि छह हजार रुपये के स्थान पर आठ हजार रुपये कर दी गई है। और इसी तरह आंशिक क्षतिग्रस्त जहां क्षति पंद्रह प्रतिशत से पचास प्रतिशत हो, मक्के मकान के लिए राहत राशि पाँच हजार दो सौ रुपये के स्थान पर छः हजार पाँच सौ रुपये और कच्चे मकान के लिए तीन हजार दो सौ रुपये के स्थान पर चार हजार रुपये कर दी गई है। और साथ ही मकान से संलग्न पशु घर के लिए राहत राशि दो हजार सौ रुपये दो हजार सौ के स्थान पर तीन हजार रुपये प्रति पशु दर कर दी गई है घर।
वित्तीय पशु घर दी जाएगी। और मंत्रिपरिषद ने नगर पालिका पालक निगम अधिनियम 1956 और मध्य प्रदेश नगर पालिका अधिनियम 1961 की कतिपय धाराओं में संशोधन किए जाने के लिए मध्य प्रदेश नगर पालिक विधि संशोधन विधेयक 2023 को मंजूरी दी है। यह विधेयक विभाग के अंतर्गत प्रशासित अधिनियमों के कतिपय प्रावधानों को डिक्रिमिनलाइज करने के संबंध में लाया गया है। और देखिए, जब भी आप देखिए विधानसभा में कोई प्रस्ताव रहता है तो उसे विधेयक बिल ही कहते हैं, और जैसे ही आप देखते हैं विधानसभा से पास होता है, राज्यपाल साहब उस पर हस्ताक्षर देते हैं, सहमति देते हैं, वो कानून बन जाता है। मंत्रिपरिषद ने मध्य प्रदेश नगरीय क्षेत्रों के भूमिहीन व्यक्ति पट्टाधिकृत धिति और अधिकारों को प्रदान प्रदाय किया जाना संशोधन विधेयक 2023 को मंजूरी दी। इससे शहरों में गरीबों की आवास की समस्या के निराकरण के लिए उद्देश्य मध्य प्रदेश नगरीय क्षेत्रों के भूमिहीन व्यक्ति पट्टाधित अधिकारी अधिकारों को प्रदाय किया जाना है। अधिनियम उन्नीस सौ चौरासी के अंतर्गत गरीबों को आवासीय भूमि के पट्टे देने की पात्रता तिथि में वृद्धि करके कट ऑफ तिथि 31 दिसंबर 2014 से 31 दिसंबर 2020 की जा रही है। और मंत्रिपरिषद ने ग्वालियर में नवीन तहसील ग्वालियर ग्रामीण के सृजन को मंजूरी भी दी है। तो ये सब निर्णय आप देखेंगे मंत्रिपरिषद की बैठक में लिए गए। फिर आप देखेंगे 18 फरवरी की घटना है। 18 फरवरी 2023 को मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने श्योपुर जिले में स्थित कूनो पालनपुर राष्ट्रीय उद्यान में दक्षिण अफ्रीका से लाए गए 12 चीतों को बाड़े में छोड़ा गया। इसमें 7 नर चीते हों, 5 मादा चीते शामिल हैं। ये आप लोगों को ग्वालियर में देखने को मिलता है ना, ग्वालियर के पास श्योपुर, उसी में आप देखिए कूनो पालनपुर मुरैना में। दक्षिण अफ्रीका से लाए गए इन बारह चीतों को मिलाकर अब कूनो में बीस चीते हो गए हैं। और इससे प्रधानमंत्री पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जन्मदिन पर 17 सितंबर 2022 को नामीबिया से लाए गए आठ चीतों को छोड़ा गया था यहाँ। और याद रहे, मध्य प्रदेश का पालनपुर कूनो राष्ट्रीय उद्यान वन्य जीव प्रेमियों के लिए सबसे अनूठा गंतव्य है। और कूनो में करधई, खैर, सलाई की बहुतायत वाले लुभावने जंगल हैं, विशाल घास के मैदान और दर्जनों की संख्या में घास चरते हुए वन्यजीव भी हैं, तो उनका शिकार भी करेंगे। यह क्षेत्र लगभग 350 वर्ग किलोमीटर के अभ्यारण्य के रूप में शुरू हुआ था और एक पत्ती के आकार का था, जिसके बीचों बीच में एक रीढ़ की हड्डी की तरह कूनो नदी बहती है। यह नदी न केवल जंगल में एक निरंतर पानी की आपूर्ति रखने और जंगल की सिंचाई करने में मदद करती है, बल्कि इससे इस संरक्षित क्षेत्र का नाम भी पड़ा है। और कूनो नेशनल पार्क कूनो वन्य वन्य जीव डिवीजन और आसपास के क्षेत्र ऐतिहासिक रूप से वन्य जीवों से समृद्ध रहा है। यह क्षेत्र प्राचीन काल में ही घने जंगलों के रूप में जाना जाता है। कूनो नदी के आसपास का क्षेत्र प्राचीन काल से जैव विविधता से समृद्ध रहा है। और राज्य सरकार ने इस स्थान के महत्व को महसूस करते हुए उन्नीस सौ इकसठ में लगभग 3,300 वर्ग किलोमीटर के बड़े वन क्षेत्र के अंतर्गत लगभग दो तीन सौ पैंतालीस वर्ग किलोमीटर के कूनो वन्य जीव अभ्यारण्य की स्थापना की थी। और वन्य जीव संरक्षण को और मजबूत करने और इस क्षेत्र के उचित प्रबंधन को सुनिश्चित करने के लिए अतिरिक्त आठ सौ इक्यानवे वर्ग किलोमीटर क्षेत्र को बफर के रूप में जोड़कर 2002 में 1235 वर्ग किलोमीटर के कूनो वन्य जीव विभाग की स्थापना की गई थी।
और आप देखेंगे कि क्षेत्र में शुष्क घास के मैदान, उष्णकटिबंधीय नदी वाले वन शामिल हैं। यह पशुओं की विभिन्न प्रजातियों में समान रूप से समृद्ध है। यह क्षेत्र वन्य जीव के लिए विभिन्न अनुकूल कारकों का एक दुर्लभ रहवास स्थल है और इस क्षेत्र को चीतों के पुनर्वास के लिए सबसे उपयुक्त स्थान के रूप में पहचाना गया है। और कूनो नेशनल पार्क के लिए वन क्षेत्र में मुख्य रूप से करदई, सलाई, खैर के पेड़ों का वर्चस्व है, जो ज़्यादातर मिश्रित जंगलों के बीच है और इससे वनस्पतियों और जीवों की विभिन्न प्रकार की प्रजातियां होने में भी मदद मिलती है। कुल मिलाकर आप देखें 123 प्रजातियों के पेड़, झाड़ियों की इकहत्तर प्रजातियां, बैलों और विदेशी वनस्पति की बत्तीस प्रजातियां, बांस और घास की चौंतीस प्रजातियां कूनो नेशनल पार्क में पाई जाती हैं। क्या होती हैं? पाई जाती हैं। अगली खबर आप देखें 20 फरवरी 2023 को विश्व प्रसिद्ध पर्यटन स्थल खजुराहो में खजुराहो के सांसद और भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष विष्णु दत्त शर्मा ने विष्णु दत्त शर्मा ने सात दिवसीय उनचासवें किस नंबर का है? उनचासवें खजुराहो नृत्य समारोह 2023 का शुभारंभ किया है। और ये खजुराहो कहाँ पड़ता है? छतरपुर जिले में, ठीक है, और चंदेल शासकों से जुड़ा हुआ है। आजादी का अमृत महोत्सव के तहत उनचासवां खजुराहो नृत्य महोत्सव पश्चिमी मंदिर समूह परिसर के अंदर चंदेलकालीन कंदारिया कंदरिया महादेव मंदिर और देवी जगदम्बा मंदिर के मध्य विशाल मुक्ताकाशी मंच पर 26 फरवरी तक चलेगा। और मध्य प्रदेश शासन संस्कृति विभाग द्वारा उस्ताद अलाउद्दीन खां संगीत कला अकादमी मध्य प्रदेश संस्कृति परिषद भोपाल के माध्यम से विश्व धरोहर पर्यटन नगरी खजुराहो में प्रतिवर्ष खजुराहो नृत्य समारोह का आयोजन किया जाता है। और भारतीय शास्त्रीय नृत्य शैली पर केंद्रित यह देश का शीर्षस्थ समारोह है जो राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर ख्याति प्राप्त है। और इस समारोह में देश और विश्व के विख्यात कलाकार अपनी नृत्य प्रस्तुतियां देते हैं। खजुराहो नृत्य महोत्सव की शुरुआत वर्ष 1975 में की गई थी और तब से आज तक देखेंगे मध्य प्रदेश शासन के संस्कृति विभाग के अंतर्गत उस्ताद अलाउद्दीन खां संगीत और कला अकादमी द्वारा इसका सफल आयोजन निरंतर किया जाता रहा है। और तब से लेकर आज तक यह नृत्य समारोह खजुराहो को सुप्रसिद्ध सुप्रसिद्ध मंदिर के प्रांगण में आयोजित होता रहा है। और खजुराहो नृत्य समारोह में अब तक भारत की सभी प्रमुख शास्त्रीय नृत्य शैलियां जैसे भरतनाट्यम, उड़ीसी, कथक, मोहिनीअट्टम और कुचिपुड़ी, कथकली, यक्षगान, मणिपुरी आदि की युवा और वरिष्ठ कलाकार अपनी कला की आभा बिखेरते हैं। और समारोह के माध्यम से नृत्य में शास्त्रीयता की गरिमा बनाए रखने के लिए के साथ नवाचार करने का प्रयास भी किया जाता है इसमें। और समारोह के पूर्व शुभारंभ पर सांसद विष्णु दत्त शर्मा ने 10 कलाकारों को मध्य प्रदेश राज्य रूपंकर कला पुरस्कार 2023 भी दिया है। इसमें कौन कौन है ये नाम याद रखिएगा। राज्य रूपंकर कला पुरस्कार में 2022-23 के लिए देवकृष्ण जटाशंकर जोशी पुरस्कार जबलपुर के अमित कुमार सिन्हा को इनकी कलाकृति है द शाइनिंग मेकर के लिए दिया गया है। मुकुंद सखाराम भांड पुरस्कार भोपाल की सुश्री समीक्षा राठौर को शीर्षक विहीन के लिए दिया गया है।
सैयद हैदर रजा पुरस्कार भोपाल के पॉपिल मन्ना को मत, मत्रा को ये आप देखिए डेप्थ ऑफ फेयरनेस नेशन के लिए दिया गया है। दत्तात्रेय दामोदर देवलालीकर पुरस्कार धार के प्रेम कुमार सिंह को अनटाइटल एक के लिए दिया गया है। जगदीश स्वामीनाथन पुरस्कार भोपाल के मानसिंह व्यायाम को जिंदगी एक सफर के लिए दिया गया है। विष्णु चिंचालकर पुरस्कार इंदौर के उपेंद्र उपाध्याय को सेमल की बहाल के लिए दिया गया है। नारायण श्रीधर बिंदे पुरस्कार ग्वालियर के ओम प्रकाश माहौर को रंगों का बचपन के लिए दिया गया है। रघुनाथ कृष्ण राव भड़ भड़के भड़के फड़के पुरस्कार या गोपाल के गिरीश बा उरकुड़े को अनटाइटल टू के लिए दिया गया है। फड़के भड़के। राम मनोहर राम मनोहर सिन्हा पुरस्कार ये भोपाल के आप देखें सुश्री शिवानी दुबे को हिस्टोरी हिस्टोरी सिटी सिक्स के लिए दिया गया है। लक्ष्मी शंकर राजपूत पुरस्कार जबलपुर की अंजलि अंजलि राउत राउत को प्रिंटेड क्वीन एक के लिए दिया गया है। इन कलाकारों को इक्यावन हजार रुपए की सम्मान निधि प्रमाण पत्र दिए जाते हैं। सभी कलाकारों की पुरस्कृत कृतियां राज्य रूपंकर कला पुरस्कार प्रदर्शनी में लगेंगी। अच्छी बात है कलाकारों को प्रोत्साहन करने के लिए। 20 फरवरी 2023 को राज्य शासन ने प्रदेश में नक्सल गतिविधियों पर प्रभावी नियंत्रण, नक्सल प्रभावित क्षेत्रों में विकास कार्यों, केंद्र और राज्य सरकार द्वारा संचालित विभिन्न विकास योजनाओं की समीक्षा और जन जनोन्मुखी विकास के लिए आवश्यक योजनाएं कार्यक्रम की स्वीकृति की अनुशंसा किए जाने के लिए मुख्य सचिव की अध्यक्षता में डेवलपमेंट कोर ग्रुप का गठन किया है। और आप लोगों को मालूम होना चाहिए पहले बहुत नक्सली हुआ करते थे, अब तो आप देखते हैं कि मध्य प्रदेश तो मुक्त ही होने वाला है, कुछ ही क्षेत्र प्रभावित है। मुख्य सचिव की अध्यक्षता में गठित इस डेवलपमेंट कोर ग्रुप की बैठक वर्ष में दो बार होती है। छत्तीसगढ़ में ज्यादा नक्सली देखने को मिलते हैं। समिति में पुलिस महानिदेशक, अपर मुख्य सचिव, प्रमुख सचिव वन, जल संसाधन, ऊर्जा, गृह, वित्त, लोक निर्माण, आदिम जाति कल्याण, लोक स्वास्थ्य यांत्रिकी, खाद्य एवं महिला बाल विकास, लोक स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण, स्कूल शिक्षा, अतिरिक्त पुलिस महानिदेशक गुप्त वार्ता वार्ता, अतिरिक्त पुलिस महानिदेशक एन ए एन ओ और सदस्य होंगे इसमें। अपर मुख्य सचिव पंचायत एवं ग्रामीण विकास कोर ग्रुप के सदस्य भी इसमें होंगे, तो ये भी याद रखिएगा। ये अगली खबर है आपकी 21 फरवरी 2022 को ए I S H E शिक्षा मंत्रालय और भारत सरकार में उप महानिदेशक आर राजेश ने उच्च शिक्षा विभाग उच्च शिक्षा विभाग द्वारा प्रशासन अकादमी में एक दिवसीय कार्यशाला का कार्यशाला का शुभारंभ करते हुए कहा है कि ए I S H E के माध्यम से उच्च शिक्षा संस्थानों के डाटा प्रविष्टि के कार्य में मध्य प्रदेश बाईसवें स्थान से सत्रहवें स्थान पर आ गया है। और याद रहे मध्य प्रदेश वर्ष 2020-21 की रिपोर्ट में लगभग साढ़े चार लाख नए विद्यार्थियों का डाटा पोर्टल में दर्ज हुआ है। और राजेश ने कहा है कि ए I S H E द्वारा इस बात पर विशेष ध्यान दिया जा रहा है जाता है कि पोर्टल पर दर्ज किए जाने वाले आंकड़े पूरी तरह सटीक हों, क्योंकि इस डाटाबेस का इस्तेमाल भारत सरकार के विभिन्न मंत्रालयों द्वारा नीति निर्माण, बजट आवंटन और अनुसंधान में किया जाता है। और इस डाटाबेस का इस्तेमाल कई बार यूनेस्को, डब्ल्यू एच ओ जैसे विश्व स्तरीय संगठन भी करते हैं।
और इन संगठनों के बारे में भी आप लोग याद रखा करिएगा, जैसे W H O, World Health Organization, इससे आप देखते हैं हर साल क्वेश्चंस किसी ना किसी एग्जाम में पूछे जाते हैं। इसकी इस, डब्ल्यू एच ओ की स्थापना कब हुई थी? 7 अप्रैल 1948 में। 7 अप्रैल को आप लोग विश्व स्वास्थ्य दिवस भी मनाते हैं। जेनेवा स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। निजी विश्वविद्यालय विनियामक आयोग के अध्यक्ष प्रोफेसर भरत शरण ने कहा है कि 2021-21 की रिपोर्ट से पता चला है कि मध्य प्रदेश में अनुसूचित जनजाति वर्ग की छात्राओं का नामांकन में उल्लेखनीय वृद्धि हुई है। और ए I S H E उच्च शिक्षा के क्षेत्र में देश का सबसे बड़ा सर्वेक्षण संस्थान है, जो वर्ष 2010-11 से प्रारंभ हुआ और इसके माध्यम से सभी उच्चतर शिक्षा संस्थानों के विद्यार्थी शिक्षक से संबंधित संपूर्ण जानकारी, परीक्षा परिणाम, पाठ्यक्रम, शिक्षा की गुणवत्ता के लिए संस्थाओं में होने वाले प्रशिक्षण एवं कार्यक्रम, बुनियादी सुविधाएं, आर्थिक संसाधन संसाधनों के आंकड़े पोर्टल के माध्यम से एकत्रित किए जाते हैं। इसमें ये अगली खबर आप देखते हैं 22 फरवरी 2022 को, 22 फरवरी 2023 को, 22 कब का खत्म हो गया, बार बार 22 ही आ रहा है। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान, सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्री डॉक्टर वीरेंद्र कुमार, केंद्रीय संस्कृति मंत्री जी किशन रेड्डी और संस्कृति राज्य मंत्री मीनाक्षी लेखी ने प्रदेश के छतरपुर जिले के खजुराहो में महाराजा छत्रसाल कन्वेंशन हॉल में सांस्कृतिक संपत्ति की सुरक्षा और बहाली पर पोशाक खजाने की वापसी शीर्षक वाली एक प्रदर्शनी का उद्घाटन किया है। और इस अवसर पर री एड्रेस रिटर्न ऑफ का विमोचन किया गया है। और भारत सरकार द्वारा 2014 से 2022 तक दो सौ उनतीस देश, देश से लाई गई और विरासत से जुड़ी दुर्लभ वस्तुओं की वापसी करवाई गई है और इनमें से चयनित वस्तुएं प्रदर्शनी में प्रदर्शित भी की गई हैं। और इस प्रदर्शनी का उद्देश्य भारत और दुनिया भर में सांस्कृतिक विरासत की सफल वापसी की चुनिंदा उदाहरणों के माध्यम से सांस्कृतिक संपत्ति के प्रत्यावर्तन की भावना, आवश्यकता और भविष्य को प्रदर्शित करना है। और प्रदर्शनी सांस्कृतिक वस्तुओं, उनके इतिहास, उनकी सफल वापसी के आसपास की कहानियों को दर्शाने का माध्यम बनी है। और भारत सरकार के संस्कृति मंत्रालय के तत्वाधान में भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण और राष्ट्रीय संग्रहालय संस्थान व राष्ट्रीय संग्रहालय द्वारा संयुक्त रूप से प्रदर्शन पुनः विज्ञाप-, विज्ञापन पोशाक खजाने की वापसी का आयोजन किया गया है। और इस प्रदर्शनी को संस्कृत मंत्रालय ने पूरे भारत में आयोजित जी ट्वेंटी के सांस्कृतिक कार्य समूह की बैठकों का हिस्सा बनाया है। और प्रदर्शनी में प्रदर्शित किए जा रहे सबसे महत्वपूर्ण टुकड़ों में से टुकड़ों में से महिला में से टुकड़ों में से महिला है जिसे 2015 में कनाडा से वापस लाया गया था। अब इसे अब खजुराहो में एएसआई साइट संग्रहालय में रखा गया है। और जी ट्वेंटी की देखिए बात करें तो ग्रुप ऑफ ट्वेंटी की बात हो रही है। और आजकल आप देखें कि भारत क्या कर रहा है, इसकी अध्यक्षता कर रहा है, इसलिए चर्चा में बना हुआ है।
और इसके बारे में 26 सितंबर 1999 में इसकी स्थापना हुई थी। और इसके उद्देश्य की बात करें तो वैश्विक अर्थव्यवस्था में प्रमुख मुद्दों पर चर्चा करने के लिए व्यवस्थित रूप से महत्वपूर्ण औद्योगिक और विकासशील अर्थव्यवस्थाओं को एक साथ लाना है। 20 सदस्यों में आप देखिए अर्जेंटीना, ऑस्ट्रेलिया, ब्राजील, कनाडा, चीन, फ्रांस, जर्मनी, भारत, Indonesia, Italy, Japan, Mexico, दक्षिण कोरिया, रूस, सऊदी अरब, दक्षिण अफ्रीका, टर्की, यूनाइटेड किंगडम, संयुक्त राज्य अमेरिका, यूरोपीय संघ इसमें शामिल है। प्रदर्शनी में भारत भर से लगभग 26 पुरावशेषों को चित्रित किया गया है और जो दुनिया के अन्य हिस्सों से प्रत्यावर्तन के कुछ उत्साहजनक उदाहरणों के साथ साथ अब तक भारत लौटी पुरावशेषों की तस्वीरों को दृश्यों के साथ पूरक किया गया। बहुत सारी मूर्तियां भारत से आप देखते हैं चोरी या विदेश में बेच दी जाती थी, उनकी वापसी हो रही है। अब तक विभिन्न देशों से कुल 242 पुरावशेषों को भारत में प्रत्यावर्तित किया गया है और कई अन्य भी अभी वापसी की प्रक्रिया में। सांस्कृतिक संपत्ति को वापस लाने की दिशा में किए गए वैश्विक प्रयासों प्रयास देश के बीच सांस्कृतिक और अंतर्राष्ट्रीय सहयोग के उत्तम उदाहरण है। एक कला और पुरा पुरातनता के टुकड़े अवैध तस्करी के पिछले शिकार अब सांस्कृतिक राजदूतों और सांस्कृतिक विरासत विरासत के प्रत्यावर्तन के अधिवक्ताओं के रूप में प्रदर्शित किए जा रहे हैं, किए किया जा रहे हैं, प्रदर्शित किए जा रहे हैं। अगली खबर 20 फरवरी 2023 को, 22 फरवरी 2023 को मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने प्रदेश के छतरपुर जिले के खजुराहो में जी ट्वेंटी संस्कृति कार्य समूह की बैठक के आयोजन के अवसर पर मध्य प्रदेश के जनजातीय और लोक कला राज्य संग्रहालय सांस्कृतिक गांव आदिवर्त का लोकार्पण किया है। और मुख्यमंत्री ने बताया कि संस्कृति विभाग द्वारा आदिवर्त को मध्य प्रदेश जनजातीय एवं लोक कला राज्य संग्रहालय के रूप में परिकल्पित किया है। और सांस्कृतिक गांव आदिवर्त के पहले चरण में सात जनजातियों के गांव के परिदृश्य को शामिल किया गया है। आदिवर्त में प्रदेश की प्रमुख जनजातियों में क्रमशः गोंड, बैगा, भील, भारिया, कोरकू, कोल, सहरिया के साथ पांच सांस्कृतिक अचल क्रमशः बघेलखंड, बोले, बुंदेलखंड, मालवा, निवाड़, चंबल के प्रतिनिधि और प्रतिनिधि के आवासों और जीवन उपयोगी वस्तुओं का निर्माण कर प्रदर्शित किया गया है। और संस्कृति संचालन अदिति कुमार त्रिपाठी ने कहा है कि आदिवासी संग्रहालय के माध्यम से जनजातीय कलाकारों को स्थानीय उत्पाद और पेंटिंग इत्यादि के विक्रय का बेहतर मौका मिलेगा और इससे कलाकारों की आजीविका भी सुदृढ़ यानी कि मजबूत होगी एक तरह से। ठीक है, अगली खबर है आपकी 23 फरवरी 2023 को मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू 3 मार्च को भोपाल में सातवें अंतर्राष्ट्रीय धर्म सम्मेलन का धर्म धम्म का धर्म धम्म का सम्मेलन का शुभारंभ करेंगी भोपाल में। और सम्मेलन में सोलह देशों के प्रतिनिधि और छह देशों के संस्कृति मंत्री भाग ले रहे हैं, यानी कि शामिल होंगे इसमें। सातवें अंतर्राष्ट्रीय धर्म धम्म सम्मेलन 3 से 5 मार्च 2023 तक भोपाल के कुशाभाऊ ठाकरे सभागार में होगा। शुभारंभ सत्र में श्री राम जन्मभूमि तीर्थ ट्रस्ट के स्वामी श्री गोविंद देवगिरी जी महाराज उद्बोधन भी करेंगे और अतिथियों द्वारा द Panorama of Indian philo philosophers and thinkers पुस्तक का विमोचन किया जाएगा। और प्रथम दिवस के दूसरे सत्र में इंडिया फाउंडेशन की गवर्नर काउंसिल का सदस्य राम माधव की अध्यक्षता में मिनिस्टर सत्र में भूटान, श्रीलंका, नेपाल, इंडोनेशिया के संस्कृति मंत्री अपने विचार रखेंगे। इस सम्मेलन में देश के विभिन्न राज्यों, विश्वविद्यालय के साथ ही America, South Korea, Thailand, Spain, Vietnam, Mauritius, रूस, भूटान, श्रीलंका, इंडोनेशिया, नेपाल, मंगोलिया और फ्रांस आदि के देशों से आए विद्वान और शोधार्थी भाग लेंगे। और याद रहे, प्रथम अंतर्राष्ट्रीय धर्म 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 धम्म का सम्मेलन का आयोजन 22 से 23 दिसंबर 2012 को सांची विश्वविद्यालय मध्य प्रदेश में किया गया था। वहीं छठवें अंतर्राष्ट्रीय धर्म सम्मेलन का आयोजन 7 से 9 नवंबर 2021 को बिहार के नालंदा जिले के राजगीर में अवस्थित नालंदा विश्वविद्यालय में किया गया था। पुराना विश्वविद्यालय ये 24 फरवरी 2023 को मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री ने बताया कि राज्य सरकार प्रदेश में स्वास्थ्य सुविधाओं के विस्तार के लिए निरंतर काम कर रही है, सक्रिय है। इसी क्रम में लक्ष्य अभियान के अंतर्गत राज्य की 111 शासकीय स्वास्थ्य संस्थाओं को राष्ट्रीय स्तर पर प्रमाणीकरण मिला है। और मुख्यमंत्री ने बताया कि राज्य की इन 111 शासकीय स्वास्थ्य स्वास्थ्य संस्थाओं को एक लाख से लेकर पाँच लाख तक का वार्षिक अनुदान प्राप्त होगा और इस राशि को ऑपरेशन थिएटर और प्रसव कक्षों की देखभाल और बेहतरी के लिए व्यय किया जाएगा। उन्होंने बताया कि स्वास्थ्य के क्षेत्र में मध्य प्रदेश ने एक और उपलब्धि प्राप्त की है। राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन की ओर से प्रसव कक्ष पूर्ण गुणवत्ता बेहतरी के लिए शुरू किए गए लक्ष्य अभियान में मध्य प्रदेश को देश में पहला स्थान मिला है। और मुख्यमंत्री ने बताया कि केंद्रीय दल द्वारा लक्ष्य अभियान में सुरक्षित और गुणवत्तापूर्ण मातृत्व देखभाल को ध्यान में रखते हुए प्रदेश के चिकित्सालयों में उपलब्ध व्यवस्था की जांच की गई थी। अगली खबर है, आप देखेंगे ये 26 फरवरी 2023 को मुख्यमंत्री ने झाबुआ जिले के हाथीपांव पहाड़ी पर हलमा उत्सव और विकास यात्रा के समापन समारोह में कहा कि हलमा की परंपरा को समूचे मध्य प्रदेश में विस्तारित किया जाएगा, फैलाया जाएगा। मुख्यमंत्री ने हलमा ऐसी परंपरा है जिसकी प्रकृति को ग्लोबल वार्मिंग से बचाया जा सकता है। वनवासी समाज की हलमा परंपरा अद्वितीय है, यह संकट में खड़े मनुष्य की सहायता का संदेश देती है। उन्होंने कहा कि इस परंपरा को समूचे मध्य प्रदेश में विस्तारित करते हुए जल, मिट्टी और पर्यावरण संरक्षण का कार्य किया जाएगा। भारत के जनजातीय समाज में आज भी जीवन यापन की कई देशज विधाएं मौजूद हैं जो वर्तमान समय में विकास के कार्य कारण उत्पन्न विभिन्न समस्याओं का समाधान कर सकती हैं। उन्हीं में से एक विधा है भील जनजाति की हलमा परंपरा। इस परंपरा के महत्व के कारण भी 24 अप्रैल 2022 को प्रधानमंत्री मोदी ने मन की बात में इसका जिक्र भी किया था। हलमा ने झाबुआ के जिले के बड़े जल हिस्से में जल संकट को कम करने में बड़ी भूमिका भी निभाई है और भील समुदाय की यह परंपरा देशज विधाओं की तकनीकी समृद्धता का अनोखा उदाहरण है। और आदिवासी जनजातियों में हलमा, हौड़ा और हीड़ा जैसे नामों से परस्पर सामुदायिक सहयोग की भावना की इस तरह की प्रथा या परंपरा मौजूद है और लोक साहित्य में इसका उल्लेख भी है, परंतु कालांतर में ये लुप्त होती गई है।
और याद रहे, हलमा भील समाज में एक मदद की परंपरा है। जब कोई व्यक्ति या परिवार अपने संपूर्ण प्रयासों के बाद भी अपने पर आए संकट से उबर नहीं पाता है तो तब उसकी मदद के लिए सभी ग्रामीण भाई बंधु जुटते हैं और अपने निस्वार्थ प्रयत्नों से उसे मुश्किल से बाहर ले आते हैं। यह एक ऐसी गहरी और उदार परंपरा है जिसमें संकट में फंसे व्यक्ति की सहायता तो की जाती है, पर दोनों ही पक्षों द्वारा किसी भी तरह का एहसान या ना तो जताया जाता ही ना माना जाता है। परस्पर सहयोग और सहारे की यह परंपरा दर्शाती है कि समाज में एक दूसरे की मजबूती कैसे बना जाता है और किसी को भी मझधार में अकेले नहीं छोड़ा जाता, बल्कि उसे निश्चल मदद के द्वारा समाज की मुख्यधारा से जोड़ा जाता है। भील शब्द का महत्व इसलिए भी अधिक है क्योंकि इस जनजाति को भारत की सबसे प्राचीन और अपनी परंपरा को जीवित रखने वाली जनजाति माना जाता है और भील भील भारत की तीसरी सबसे बड़ी जनजाति समाज है। आज़ादी से पहले वो अंतिम जनगणना 1971 के अनुसार देश में भीलों की आबादी लगभग दो बिलियन मिलियन थी, जो आप देखेंगे आज सत्रह बिलियन हो चुकी, मिलियन हो चुकी है। बिलियन का मिलियन मिलियन। भील समुदाय मध्य प्रदेश के अलावा राजस्थान, महाराष्ट्र सहित देश के अन्य राज्यों में भी निवास करते हैं और मध्य प्रदेश का भील समुदाय अन्य भील समुदाय के जैसा जैसे ही अपनी परंपरा को जीवित रखते हुए रखे हुए। आज भी मध्य प्रदेश के भीलों की सांस्कृतिक परंपरा, उनके धार्मिक कृत्य, उनके गानों, उनके नृत्य और उनके सामुदायिक देवी देवताओं, त्वचा के गुदनों, पौराणिक कथाओं और विधा में अभिव्यक्ति होती है। उनके घरों से सौंदर्य शास्त्र का सहज बोध भी प्रकट होता है। और सन 2005 में हलमा परंपरा को एक गैर सरकारी संगठन शिवगंगा से शुरू ने शुरू किया था। महेश शर्मा और हर्ष चौहान की इसमें महत्वपूर्ण भूमिका थी। महेश शर्मा को भारत सरकार द्वारा उनके कार्यों के लिए 2019 में पद्मश्री से सम्मानित किया था। आज वो भील जनजातियों के बीच झाबुआ के गांधी बन चुके हैं। हलमा को बड़े पैमाने पर 2008 में व्यवहारिक रूप से दिया रूप दिया और परिणाम स्वरूप साल 2009 के पहले हलमा में पानी के छोटे छोटे गड्ढे बनाने के लिए 800 लोग सामने आए थे और श्रमदान दिया था। अगले वर्ष यानी कि 2010 में सहभागिता बढ़कर 1600 हो गई थी। 2011 में 10,000 लोग इसमें शामिल हुए थे। आज यह संख्या एक आंदोलन का रूप ले चुकी है, जिसे देखते समझने के लिए सरकार से लेकर शोधार्थियों की बड़ी संख्या पर इस पर शोध कर रही है और साथ ही बाहरी दुनिया से बढ़ते संपर्क से इस क्षेत्र को आधुनिक तकनीकों से अपनी समस्या के समाधान का तरीका भी सिखाया है। एक बात और आप देखिए कि अभी भी अगर किसी संस्कृति किसी ने अपनी बचा के रखी हुई है तो वो आप देखते हैं जनजातीय इलाकों में आप लोग जाइए, वहीं देखने को मिलेगी। ये 25 फरवरी 2023 को मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की अध्यक्षता में आयोजित मंत्रिपरिषद की वर्चुअल बैठक में मंत्रिपरिषद ने प्रदेश में महिलाओं के सर्वांगीण विकास, आर्थिक स्वावलंबन और आप देखिए स्वास्थ्य और पोषण स्तर में सतत सुधार के लिए बनाए रखने और महिलाओं के परिवार में निर्णय की भूमिका सुदृढ़ किए जाने के लिए मुख्यमंत्री लाडली बहना योजना 2023 का अनुमोदन किया है। योजना में समय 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 सीमा में स्वीकृत किए जाने का प्रावधान रखा गया। प्रदेश की 23 से आप देखिए 60 वर्ष की जो आयु की विवाहित महिलाओं को योजना के लाभ की पात्रता होगी। और प्रत्येक पात्र महिला को उसकी पात्रता अवधि में एक हजार रुपये प्रति माह के मान से राशि सीधे उसके आधार लिंक बैंक खाते में जमा होगी। और किसी परिवार की साठ वर्ष से कम आयु की महिला को सामाजिक सुरक्षा पेंशन योजना में यदि प्रति माह एक हजार रुपये से कम राशि प्राप्त हो, हो रही है होगी तो उस महिला को वह राशि प्रदाय कर एक हजार रुपये तक की राशि की पूर्ति करने का योजना में प्रावधान किया गया है। योजना में समस्त आवेदन निःशुल्क ऑनलाइन प्राप्त किए जाएंगे और इसके अतिरिक्त हितग्राही यदि स्वयं उपस्थित होकर आवेदन के आवेदन के लिए आवश्यक जानकारी का प्रपत्र देती है तो उसकी भी प्रविष्टि ऑनलाइन पोर्टल पर करने की व्यवस्था की गई है। और वित्तीय वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस में योजना अंतर्गत लगभग एक करोड़ महिला हितग्राहियों को एक हजार रुपये प्रति माह मान से राशि खाते में जमा की जाएगी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग अगली खबर की तरफ। ये, ये इस योजना का लाभ उठा लीजिएगा। ठीक है, 25 फरवरी 2023 को मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की अध्यक्षता में आयोजित मंत्रिपरिषद की वर्चुअल बैठक में मंत्रिपरिषद ने मध्य प्रदेश उद्योगों की स्थापना परिचालन का सरलीकरण अध्यादेश 2023 के स्थान पर मध्य प्रदेश उद्योगों की स्थापना परिचालन का सरलीकरण अधिनियम 2023 को प्रतिस्थापित किए जाने के संदर्भ में निर्णय लिया। आप लोगों को बताऊं तो अध्यादेश तब लाया जाता है जब आप देखिए किसी कानून की जरूरत है और विधानसभा नहीं चल पा रही है या किसी कारण से नहीं लाया जा पा रहा है, विधेयक पास नहीं हो पा रहा है, तो राज्यपाल उस समय आप देखते हैं कि क्या ला सकता है, आपका अध्यादेश ला सकता है। केंद्र में आप देखते हैं राष्ट्रपति ला सकता है। और आर्टिकल 123 आप लोग पढ़ेंगे, आर्टिकल 123, इसमें आप देखते हैं राष्ट्रपति को अध्यादेश लाने की शक्ति है। और इसके आप लोग बताइए कि राज्यपाल को किस आर्टिकल के तहत अध्यादेश लाने की शक्ति दी गई है। औद्योगिक उपक्रम या औद्योगिक इकाई द्वारा निवेश आशय प्रस्ताव का आवेदन ऑनलाइन पोर्टल के माध्यम से निर्धारित प्रारूप में नोडल एजेंसी को किया जाएगा। नोडल एजेंसी द्वारा पूर्ण प्राप्त निवेश आशय प्रस्ताव की अभी अभिस्वीकृति निर्धारित प्रारूप में जारी की जाएगी। MP industrial development corporation limited Bhopal को नोडल एजेंसी नामांकित किया गया है, जो अभी स्वीकृति प्रमाण पत्र जारी करेगी। और आप देखें औद्योगिक उपक्रमों और या औद्योगिक इकाइयों द्वारा अधिसूचित क्षेत्रों में उद्योग स्थापना के संबंध में प्राप्त की जाने वाली निर्दिष्ट सेवा अनुमति अभिस्वीकृति प्रमाण पत्र प्राप्ति दिनांक से तीन साल अथवा औद्योगिक उपक्रम या औद्योगिक इकाई के व्यवसायिक व्यवसायिक गतिविधि संचालन प्रारंभ किए जाने जाने तक जो भी पहले हो उन्मुक्त रहेगा। उक्त अवधि पर समाप्त होने के छह माह के अंदर आवश्यक अनुमतियां सम्मतियां प्राप्त करेगा। और जारी अभिस्वीकृति प्रमाण पत्र की वैधता अवधि में कोई सक्षम प्राधिकारी अधिनियम में वर्णित अनुमतियों के संबंध में निरीक्षण नहीं कर सकेगा। और इस अधिनियम में राज्य के पास अधिसूचित क्षेत्रों का चयन करने के प्रावधान होंगे जहां यह अधिनियम लागू किया जाएगा। इकाई के प्रारंभ होने के पूर्व इकाई द्वारा आवेदन किए जाने पर संबंधित विभाग अथवा एजेंसी द्वारा आवश्यक होने पर निरीक्षण कर अनुमति और सहमति दी जाएगी। राज्य सरकार अधिसूचना के माध्यम से राज्य स्तरीय साधिकार समिति का गठन कर सकेगी और समिति सक्षम प्राधिकारी व औद्योगिक उपक्रमों के साथ समन्वय कर विवाद का मैत्रीपूर्ण हल भी निकालेगी। तो ये भी देखने को मिलेगा। अगली खबर आप देखेंगे 27 फरवरी 2023 को जलवायु परिवर्तन पर आयोजित कार्यशाला में पर्यावरण विभाग के इफ्को और अंतर्राष्ट्रीय शोध संस्थान डब्ल्यू आर आई इंडिया के बीच प्रदेश में जलवायु परिवर्तन और वनों के संरक्षण संबंधी कार्यों पर तकनीकी सहयोग के लिए एम एमओयू हुआ है। और कार्यशाला का मुख्य उद्देश्य नवंबर 2022 में मिस्र में संपन्न जलवायु परिवर्तन सम्मेलन में सीओपी 27 के मुख्य बिंदुओं पर प्रस्तुतिकरण कर विचार विमर्श किया जाना था। और कार्यपालन संचालक इफ्को मुजीबुर रहमान खान ने कहा कि एमओयू अगले पांच वर्ष मध्य प्रदेश में जलवायु परिवर्तन वनों के संरक्षण संबंधी कार्य पर केंद्रित होगा और इन वर्षों में उपयोगी एवं सार्थक प्रयास किए जाएंगे, जिसके परिणाम स्वरूप हम सस्टेनेबल और ग्रीन डेवलपमेंट की ओर परस्पर ठोस कदम उठा बढ़ाएंगे। इफ्को राज्य एवं जिला स्तर पर डब्ल्यू आर आई इंडिया और संबंधित विभागों को समस्त प्रकार की संस्थागत तकनीकी सहायता देना जारी रखेगा। और राज्य जलवायु परिवर्तन केंद्र समन्वय लोकेन्द्र ठक्कर ने कहा कि इफ्को मध्य प्रदेश शासन की विशिष्ट संस्था है जो राज्य शासन को पर्यावरण से संबंधित मुद्दों पर परामर्श देने के साथ शोध अध्ययन, योजना कार्य और प्रशिक्षण एवं क्षमता विकास के कार्यों के लिए प्रतिबद्ध है। कार्यक्रम के मुख्य वक्ता सी ए एन एन इंटरनेशनल के हेड हरजीत सिंह ने जलवायु परिवर्तन से संबंधित लॉस और डैमेज विषय पर प्रकाश डालते हुए बताया कि मध्य प्रदेश जलवायु परिवर्तन के कृषि, जल संसाधन, पर्यटन और ऊर्जा क्षेत्रों में एक बड़ी चुनौती पेश कर रहे प्रभाव के प्रति अत्यधिक संवेदनशील राज्य है और उपयुक्त नीतियों के साथ तकनीकी और वित्तीय संसाधनों संसाधनों की आवश्यकता आवश्यकता स्थानीय स्तर के माध्यमों को बढ़ाने, लचीला बनाने और हानियों और क्षति क्षतियों को दूर करने, मानव क्षमता बढ़ाने के लिए आवश्यक है। डब्ल्यू आर आई इंडिया की क्लाइमेट प्रोग्राम की निर्देशक उल्का केलकर ने कहा है कि भारत में क्लाइमेट एक्शन के माध्यम से मध्य प्रदेश बहुत महत्वपूर्ण राज्य है। यह ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन के मामले में भारत के शीर्ष दस राज्यों में से एक है और राज्य आर्द्रभूमि की रक्षा, पारंपरिक जल संचयन संरचनाओं को पुनर्जीवित करने और देसी मवेशियों की नस्लों को बढ़ावा देने जैसे उपायों को लागू कर रहा है और प्रदेश के बड़े और छोटे शहरों में कम कार्बन उत्सर्जन का हिस्सा बनने समुदाय के लिए काफ़ी संभावनाएं के लिए भी काफ़ी संभावनाएं हैं। और इस तरह से आप देखेंगे कि फरवरी 2023 में जो घटनाएं घटी हैं उनका भी एक ओवरव्यू हम लोगों ने ले लिया है। अगली क्लास में मार्च 2023 में की जो घटनाएं रहेंगी उनके बारे में भी बात करेंगे। आपका कोई सवाल है मेरे लिए, सुझाव है तो आप लोग मुझे बता सकते हैं। ठीक है, पढ़ते रहिए आप लोग, मेरी शुभकामनाएं आप लोगों के साथ हैं।